Good morning friends, S S G coaching में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज थोड़ा लेट हो गया क्योंकि बिल्डिंग में काम चल रहा है, इस वजह से कंस्ट्रक्शन वर्क के कारण थोड़ा सा डिले हो गया। मेरा नाम है अंशुल पाठक और आज से मैं आपका साइंस का, जनरल साइंस का जो पोर्शन है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो भाग है, इसके बारे में डिस्कस करूंगा। पी सी एस के एग्ज़ाम में अक्सर साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस रहते हैं, ज़्यादातर जनरल साइंस से रहते हैं और इसके अलावा कुछ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के भी क्वेश्चंस रहते हैं। साइंस में बेसिकली Physics, Chemistry, Biology और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित क्वेश्चंस इसमें पुटअप किए जाते हैं। हम लोगों के ये सारे सब सेगमेंट ही डिस्कस करने हैं। सबसे ज़्यादा पार्ट जीव विज्ञान का होता है, Biology से डिस्कस किया जाता है। लेकिन ये सारे पार्ट ही हम लोगों को डिस्कस करने हैं थोड़े थोड़े। तो आज से हम स्टार्ट करते हैं Physics यानी कि भौतिकी। भौतिकी भौतिकी क्या है? What is physics? भौतिकी क्या है? What is physics? भौतिकी, देखिए इस ब्रह्मांड में दो चीजें हैं, ऊर्जा और पदार्थ। ऊर्जा और पदार्थ का समन्वय ही भौतिकी कहलाता है। The correlation between energy and matter is called physics. ऊर्जा और पदार्थ का समन्वय भौतिकी कहलाता है। ऊर्जा यानी कि एनर्जी, ऊर्जा क्या है पहले हम लोग ये डिस्कस कर लेते हैं। ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट, इसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। Energy can not be created and can not be destroyed, it can be transformed from one state to the other. It is called as law of conservation of energy. तो ऊर्जा को हम ना तो उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही नष्ट, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में ही परिवर्तित किया जा सकता है। इसे ऊर्जा संरक्षण का नियम कहते हैं। जैसे ये माइक लगा है, हम माइक से बोल रहे हैं, ये माइक ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। ऐसे ही जो लाउड स्पीकर लगे रहते हैं, इन स्पीकर्स में जो विद्युत ऊर्जा है, ये विद्युत ऊर्जा फिर ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित की जाती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी फिर साउंड एनर्जी में कन्वर्ट की जाती है। ऐसे ही डायनेमो और इलेक्ट्रिक मोटर की बात करते हैं।
डायनेमो और इलेक्ट्रिक मोटर। डायनेमो जिसे आजकल हम लोग इन्वर्टर या जनरेटर के नाम से जानते हैं, इसकी खोज माइकल फैराडे ने की थी। डायनेमो में एक शेफ्ट लगा रहता है, इस शेफ्ट को घुमाया जाता है और इस शेफ्ट को घुमाने पर हम उसे यांत्रिक ऊर्जा देते हैं, मैकेनिकल एनर्जी देते हैं। ये इस यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, घर में लाइट आ जाती है। तो इस तरीके से डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। और इसी का ही जस्ट अपोजिट या कॉम्प्लीमेंट्री होता है इलेक्ट्रिक मोटर। पंखे में एक मोटर लगी होती है, हम स्विच ऑन करते हैं तो इलेक्ट्रिक एनर्जी उसमें जाती है और ये इलेक्ट्रिक एनर्जी से उसकी मोटर उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है और यांत्रिक ऊर्जा के कारण उसके पंखे घूमने लगते हैं। तो ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो इस तरीके से हम केवल ऊर्जा का कन्वर्जन ही कर सकते हैं, रूपांतरण ही कर सकते हैं। हम ऊर्जा को ना तो उत्पन्न कर सकते हैं और ना ही नष्ट। इसे ऊर्जा संरक्षण का नियम कहा जाता है, law of conservation of energy कहा जाता है। अब बात करते हैं पदार्थ के बारे में। तो बताइए पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? How many states of matter, पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती हैं? बताइए पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती हैं? How many states of matter. आपने पढ़ा होगा अपने क्लासेस में बचपन में, पदार्थ की तीन अवस्थाएं हुआ करती थीं, ठोस, द्रव और गैस। लेकिन अब पदार्थ की पांच अवस्थाएं हो गई हैं। ठोस, द्रव, गैस तो है ही, इसके अलावा प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, ये पांच अवस्थाएं अब पदार्थ की मानी जाती हैं।
ठोस आप सभी लोगों को पता है, ठोस में अणु जो होते हैं बहुत ही पास पास होते हैं, डेंसली पैक्ड होते हैं। ठोस में अणुओं के बीच में बिल्कुल भी रिक्त स्थान, बिल्कुल भी खाली जगह नहीं होती। अणु एक जगह से दूसरे जगह तक शिफ्ट भी नहीं हो पाते। ये ठोस होता है। द्रव में अणुओं के बीच में थोड़ा सा स्थान रिक्त हो जाता है, थोड़ा सा खाली स्थान आ जाता है, और गैस में ये खाली स्थान बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। ये तो आप सभी लोगों को पता है, ठोस, द्रव, गैस। प्लाज्मा अवस्था द्रव और गैस के बीच की संक्रमण अवस्था है। It is the transition state between liquid and gas. Transition state between liquid and gas. Sunil कह रहे हैं कुछ दिख नहीं रहा। कृष्णा नंद निषाद भी कह रहे हैं सर कुछ दिखाई नहीं दे रहा। Suraj good morning sir. Pradeep Kumar Yadav मुझे भी नहीं दिख रहा। तो दिखाई नहीं दे रहा है तो ये आपके एंड से प्रॉब्लम हो सकती है। बोर्ड सामने ही है कैमरा के। प्लाज्मा अवस्था द्रव, ठोस और द्रव के बीच की संक्रमित अवस्था कहलाती है। इसमें जो द्रव की, जैसे अभी इस समय ठंड का सीज़न आ रहा है, कोहरा आपको बाहर दिख रहा है, तो इसमें क्या है कि वायु के कणों के ऊपर द्रव के परत जमा हो गई है। तो वायु गैस है और द्रव के छोटे छोटे मॉलिक्यूल, लिक्विड वेपर्स आ गए हैं उसके ऊपर, तो ये द्रव और गैस की संक्रमित अवस्था कहलाती है प्लाज्मा। जैसे धुआं, कोहरा, धुंध, फॉग, स्मोक, और अभी इस समय सबसे बड़ी प्रॉब्लम चल रही है स्मॉग की। स्मॉग, स्मोक और फॉग का मिश्रण होता है। धुआं और कोहरे का मिश्रण कहलाता है स्मॉग, जो इस समय सबसे चरम पर है। दिल्ली में एक हज़ार ए क्यू आई पहुंच चुका है। लखनऊ और कानपुर भी सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटीज़ में अब हैं। उत्तर प्रदेश के लगभग सात आठ शहर हैं जो इस समय सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड शहर के रूप में माने जाते हैं। तो ये स्मॉग के कारण है। और स्मॉग किसकी अवस्था है? प्लाज्मा अवस्था है।
बोस आइंस्टीन कंडेंसेट के बारे में हम लोग अब चर्चा करते हैं। बोस आइंस्टीन कंडेंसेट ठोस और द्रव के बीच की संक्रमण अवस्था कहलाती है। ना तो ये पूरी तरह से ठोस होता है ना पूरी तरह से द्रव होता है। सेमी लिक्विड और semi solid state is called Bose Einstein condensate. जैसे जेली बेली आपने देखा होगा कि ना तो पूरी तरह से ठोस होता है ना पूरी तरह से द्रव, तो इस तरीके की अवस्था कहलाती है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। भारतीय साइंटिस्ट सत्येंद्रनाथ बोस और जर्मन साइंटिस्ट आइंस्टीन ने मिलकर के इसको डिस्कवर किया था, इसी वजह से इनके नाम पर इसे बोस आइंस्टीन कंडेंसेट कहा जाता है। तो ये पदार्थ की अब पांच अवस्थाएं हैं। ऊर्जा और पदार्थ का समन्वय ही भौतिकी कहलाता है, Physics कहलाता है। तो Physics में हम लोगों ने चर्चा की कि भौतिकी है क्या, what is physics. अब हम लोग भौतिकी में अपना पहला चैप्टर डिस्कस करते हैं, मापन एवं गतियां। मापन एवं गतियां, मेजरमेंट एंड मोशन। जैसे आप मैथ्स में क्वेश्चंस करते हो तो मैथ्स में यूनिट दिए होते हैं, किलोमीटर, किलोग्राम, मीटर प्रति सेकंड, ये इस तरीके की जो यूनिट होती हैं सेम वैसी ही यूनिट होती हैं Physics में भी। तो ये जो यूनिट्स हैं इन्हें इकाइयाँ कहा जाता है। इकाइयाँ दो प्रकार की होती हैं, मूलभूत इकाई और व्युत्पन्न इकाई, फंडामेंटल यूनिट्स और डेराइव्ड यूनिट्स। फंडामेंटल यूनिट्स या मूलभूत इकाइयाँ उन्हें कहा जाता है जो जिनकी जिनके मान कहीं पर भी परिवर्तित नहीं होते, चाहे आप पृथ्वी पर निकालिए, चंद्रमा पर निकालिए, अंतरिक्ष में निकालिए, कहीं पर भी निकालिए, वो हमेशा वैसे के वैसे ही रहेंगे, कभी भी परिवर्तित नहीं होंगे। जिन इकाइयों से मिलकर के अन्य इकाइयों का निर्माण होता है ऐसी इकाइयों को कहा जाता है व्युत्पन्न इकाइयां, डेराइव्ड यूनिट्स। मूलभूत इकाइयों में सात इकाइयां आती हैं, सेवन फंडामेंटल यूनिट्स आती हैं, मीटर, किलोग्राम, second, kelvin, candela, ampere और मोल। ये सात मूलभूत इकाइयां कहलाती हैं। सात मूलभूत इकाइयों में पेरिस में एक व्यवस्था है जहां पर इन इकाइयों को बनाया गया है, इन इकाइयों के मान फिक्स किए गए हैं। तो प्रारंभ में छह मूलभूत इकाइयां बनाई गई थीं, लेकिन बाद में कैंडेला को भी इसमें जोड़ दिया गया, तो अब ये सात मूलभूत इकाइयां हो गई हैं। मीटर दूरी या लंबाई की इकाई है, किलोग्राम द्रव्यमान की इकाई है, सेकंड समय की इकाई है, केल्विन ताप की या परम ताप की इकाई है, कैंडेला ज्योति तीव्रता या ल्यूमिनस इंटेंसिटी की इकाई है, एम्पियर विद्युत धारा की इकाई है और मोल पदार्थ की मात्रा की इकाई मानी जाती है। तो ये सात मूलभूत इकाइयाँ कहलाती हैं। इन्हीं सात मूलभूत इकाइयों से मिलकर के अन्य इकाइयों का जन्म होता है। इन्हें कहा जाता है डेराइव्ड यूनिट्स, व्युत्पन्न इकाइयाँ। इनकी मान जो है, इनकी वैल्यूज़ कभी भी परिवर्तित नहीं होती, वैसी की वैसी ही रहती है। एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था एवोगैड्रो। एवोगैड्रो ने सोचा कि हम एक ऐसा मात्रक बनाएं जिसका मान ठोस, द्रव, गैस सभी में समान हो। तो ठोस, द्रव, गैस सभी में अणु होते हैं और अगर हम अणुओं की एक फिक्स मात्रा ले लें तो ठोस में भी उसका मान वही होगा, द्रव में भी उसका मान वही होगा और गैस में भी उसका मान वही होगा। तो एवोगैड्रो ने ऐसी एक संख्या ली और इसको नाम दिया मोल। मॉलिक्यूल से नाम पड़ा है मोल। एक मोल में six point zero two three into ten raise to the power twenty three molecules होते हैं। अब वो चाहे ठोस के हों, चाहे द्रव के हों, चाहे गैस के हों, सभी के पदार्थ के एक मोल संख्या में अणुओं की संख्या इतनी होगी, ये कहा एवोगैड्रो ने। और इसी वजह से एक मोल को मूलभूत इकाई में शामिल कर लिया गया। ये जो संख्या है, इस संख्या को एवोगैड्रो संख्या भी कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन इससे भी पूछा गया है कि इनमें से कौन सी एवोगैड्रो संख्या है। Six point zero two three into ten raise to the power twenty three, इसे एवोगैड्रो संख्या कहा जाता है। एक मोल में अणुओं की संख्या इतनी होती है, चाहे वो ठोस के हों, द्रव के हों या फिर गैस के हों। तो ये सात मूलभूत इकाई कहलाती हैं। इसके अतिरिक्त दो और इकाइयां हैं जिन्हें पूरक इकाइयां कहा जाता है। ये हैं रेडियन और स्टेरेडियन। रेडियन और स्टेरेडियन। जितना भी टू डी द्विविमीय संरचनाएं होती हैं, टू डी स्ट्रक्चर, जैसे आप टीवी देखते हो या फिर आप ब्लैक बोर्ड पे ये देख रहे हो, ये सब टू डी है, दो विमाएं हैं इसमें, एक लंबाई एक चौड़ाई। तो जब दो विमाएं होती हैं, जैसे ये वृत्त बनाया हमने, इस वृत्त के केंद्र पर जो कोण बनेगा, इस कोण को मापने के लिए हम रेडियन का प्रयोग करेंगे। तो रेडियन हमेशा द्विविमीय संरचना के के कोण को मापने के लिए यूज किया जाता है, जबकि स्टेरेडियन को घनकोण कहते हैं। घनकोण या सॉलिड एंगल स्टेरेडियन से मेजर किया जाता है। सॉलिड एंगल या स्टेरेडियन को मेजर करने के लिए जैसे गोला होता है, फुटबॉल होती है या फिर पृथ्वी है या फिर सूर्य है, चंद्रमा है, ये सब गोलाकार हैं। तो ये गोला या स्फीयर का जब हम कोण कोण ज्ञात करते हैं तो इसे घनकोण कहा जाता है, सॉलिड एंगल कहा जाता है, और इसको मेजर करने के लिए स्टेरेडियन का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरीके से ये दो भी पूरक मात्रक कहलाते हैं जो मूलभूत इकाइयों में ही आते हैं। इसके अतिरिक्त अन्य जितनी भी इकाइयां हैं वो सब व्युत्पन्न इकाइयां या व्युत्पन्न मात्रक कहलाते हैं, डिराइव्ड यूनिट्स कहलाते हैं। जैसे मीटर प्रति सेकंड, ये चाल की या वेग की इकाई है। इसमें देखिए मीटर प्रति सेकंड, मीटर भी मूलभूत इकाई, सेकंड भी मूलभूत इकाई। इन मूलभूत इकाइयों से मिलकर के जिस इकाई का जन्म हुआ उसे कहेंगे व्युत्पन्न मात्रक या डेराइव्ड यूनिट। ऐसे ही त्वरण, त्वरण का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ये भी दो मूलभूत इकाइयों से मिलकर के बना है, इस वजह से इसे भी व्युत्पन्न कहा जाएगा, डेराइव्ड कहा जाएगा। बल किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ये बल का मात्रक होता है। तो बल में किलोग्राम भी मूलभूत इकाई है, मीटर भी है, सेकंड भी है। तो मूलभूत इकाइयों से मिलकर के जिन इकाइयों का जन्म होता है उन्हें कहा जाता है व्युत्पन्न मात्रक या व्युत्पन्न इकाइयाँ। तो ये दो प्रकार की इकाइयाँ होती हैं। भौतिकी में एक और प्रकार का इकाई या एक और प्रकार की राशि हम लोग बोलते हैं। जैसे अगर हम ये कहें कि मोहन दस मीटर गया, मोहन दस मीटर गया, तो इस स्टेटमेंट में हमने केवल एक ही चीज़ दी हुई है, दस मीटर। ये दस मीटर क्या है? परिमाण, मैग्नीट्यूड। हमें ये नहीं पता कि मोहन दस मीटर कहाँ गया, ऊपर गया, नीचे गया, दाएं गया, बाएं गया, कहाँ गया, ये नहीं पता। दिशा का ज्ञान नहीं है, केवल हमें ये पता है कि वो दस मीटर गया है, परिमाण पता है कि उसने दस मीटर कवर किया है। तो इस तरीके से जब किसी जगह पर परिमाण दिया गया हो परंतु दिशा का ज्ञान न हो तो इस प्रकार की राशि कहलाती है अदिश राशि, स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी। अब हमने अगर ये कहा कि मोहन दस मीटर गया, तो इसमें जो दस मीटर है ये दस मीटर कहलाएगा दूरी, डिस्टेंस। दस मीटर दूरी तय की उसने। अब हम इसी स्टेटमेंट में एक शब्द और जोड़ दें कि मोहन दस मीटर पूर्व की ओर गया, Mohan went towards east ten metre. तो अब हमने दिशा भी दे दी और परिमाण भी दे दिया, मैग्नीट्यूड भी दिया और डायरेक्शन भी दी। तो इस तरीके से जब दिशा और परिमाण दोनों ज्ञात हों तब हम इसे सदिश राशि कहते हैं, वेक्टर क्वांटिटी कहलाता है। और अब अगर ये वेक्टर क्वांटिटी बन गया है, सदिश राशि बन गया है, तो अब हम इसे दूरी नहीं कह सकते, अब हम इसे कहते हैं विस्थापन। विस्थापन इंग्लिश में डिस्प्लेसमेंट।
तो ये अंतर होता है दूरी और विस्थापन में, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में। डिस्टेंस में दिशा का ज्ञान नहीं होता, डायरेक्शन पता नहीं होती। डिस्प्लेसमेंट में परिमाण के साथ साथ दिशा भी दी गई होती है। तो इस तरीके से अदिश और सदिश राशियां भी भौतिकी में मात्रक के अंतर्गत, मापन के अंतर्गत पूछी जाती हैं। तो जैसे पहले हम लोग बात करते हैं अदिश राशियों की। अदिश राशि में दूरी, चाल, कार्य, समय, विद्युत धारा, ये सब अदिश राशियां हैं, ये सब स्केलर क्वांटिटी हैं। और अगर सदिश राशियों की बात करें तो सदिश राशि में विस्थापन, त्वरण, वेग, संवेग, आवेग, ये सब सदिश राशियां कहलाती हैं, वेक्टर क्वांटिटी कहलाती हैं। तो इस तरीके से हम लोग दिशा के आधार पर सदिश और अदिश राशियों के बीच में अंतर करते हैं, विभेद करते हैं। स्केलर और वेक्टर के बीच में अंतर किया जाता है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि विद्युत धारा बताइए इनमें से किस प्रकार की राशि है, विद्युत धारा अदिश राशि है। ऐसे ही आ, कार्य किस प्रकार की राशि है, कार्य अदिश राशि है। वेग सदिश राशि है। अब अगर हम आपसे कहें कि जैसे एस आई यूनिट जो होती है, एस आई व्यवस्था, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सिस्टम इसे कहा जाता है, अंतर्राष्ट्रीय मानक व्यवस्था इसे माना जाता है। पेरिस में एक संस्था है, इस संस्था के द्वारा ये एस आई व्यवस्था का प्रारंभ किया गया और पूरे विश्व में यही मान्य है। हर जगह पर एस आई व्यवस्था के द्वारा ही मापन किया जाता है, मेजरमेंट किया जाता है। इस एस आई व्यवस्था के अंतर्गत दो प्रकार के सिस्टम्स आते हैं, एम के एस सिस्टम और सी जी एस सिस्टम।
Metre kilogram second system, centimetre gram second system. तो जैसा कि आपको नाम से ही दिख रहा है, मीटर किलोग्राम सेकंड सिस्टम जो है ये बड़ा व्यवस्था है, जबकि सेंटीमीटर ग्राम और सेकंड व्यवस्था जो है ये छोटी व्यवस्था है। प्रदीप कुमार यादव जी अब लिख रहे हैं कि अब दिख रहा है sir. Abhimanyu good morning. Bajaj Pandey दिख रहा है, विवेक सब दिख रहा है। Namrata Singh state between liquid and gas, अच्छा वेरी गुड। हाँ Pradeep Kumar Yadav solid liquid gas plasma Bose Einstein condensate. Aham Pandey those gas liquid plasma Bose Einstein, ठोस gas liquid plasma Bose Einstein, ये पांच अवस्थाएं होती हैं। प्रदीप कुमार यादव जी ने मूलभूत फंडामेंटल यूनिट्स के बारे में भी लिखा है। ये जो आपने एल एम टी लिखा है, लेंथ मीटर टेम्परेचर, बिल्कुल सही है। Pradeep Kumar Yadav बाईस पॉइंट चार लीटर, वेरी गुड। ये होता है आयतन किसी भी गैस का नॉर्मल ना सामान्य ताप तथा दाब पर। अभी इसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं, इसकी चर्चा हम लोग आगे के सेशंस में करेंगे। सूरज जी, स्टेरेडियन को ल्यूमेन भी कहते हैं क्या सर? सूरज ने ये क्वेश्चन पूछा है। तो देखिए स्टेरेडियन जो है ये कोण है, इसे घन कोण मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। गोले के अंदर का जो कोण बनता है, पृथ्वी के भीतर जो त्रिज्या है, इस त्रिज्या से लेकर के अगर हम साढ़े तेईस डिग्री का कोण खींचें तो ये साढ़े तेईस डिग्री का कोण कहलाएगा स्टेरेडियन। लेकिन जो ल्यूमन होता है, ये ल्यूमन होता है जब हम लोग ऑप्टोमेट्री प्रकाशमिति पढ़ते हैं तो प्रकाशमिति में ज्योति फ्लक्स एक टर्म आता है। ज्योति फ्लक्स को मापने के लिए ल्यूमेन का प्रयोग किया जाता है।
Pradeep Kumar Yadav, cohesion forces more, हाँ सही बात है, कोहेशन फोर्सेस मोर। दो प्रकार के फोर्सेस लगते हैं अणुओं के बीच में, कोहेशन एंड एडहेशन। समान प्रकार के अणुओं के बीच में कोहेशन लगेगा, ससंजक बल, और असमान प्रकार के अणुओं के बीच में विपरीत आकर्षण बल, विपरीत प्रतिकर्षण बल लगता है, जिसे हम एडहेशन फोर्स या आसंजक बल कहा जाता है। आसंजक बल और ससंजक बल ये दो कहलाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग मीटर, किलोग्राम, सेकंड की बात कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा मान्य जो व्यवस्था है एस आई सिस्टम के अंतर्गत वो एम के एस सिस्टम की है। एम के एस सिस्टम में अभी हाल ही में किलोग्राम की नई परिभाषा मई दो हज़ार उन्नीस में बनाई गई है। एक सौ अड़तालीस साल के बाद ये परिभाषा परिवर्तित हुई है, इस वजह से पी सी एस के एग्ज़ाम में इम्पॉर्टेंट हो सकती है। पहले क्या था कि पेरिस के म्यूज़ियम में प्लैटिनम इरिडियम की मिश्र धातु की बनी हुई एक छड़ हुआ करती थी। इस छड़ का जो भार हुआ करता था, इस भार को ही पूरे विश्व में एक किलोग्राम माना जाता था। परंतु अब नई परिभाषा बना दी गई है। डेढ़ सौ सालों में इस छड़ के भार में लगभग पॉइंट फाइव ग्राम की कमी आ गई, जिसके कारण धीरे धीरे फ्यूचर में पाँच सौ हज़ार साल के बाद ये बहुत ज़्यादा अंतर आ जाएगा एक किलोग्राम में। तो एक ऐसी व्यवस्था की जाए जिसका मान कभी भी कहीं पर भी परिवर्तित ना हो, हमेशा सालों साल सदियों सदियों तक वही मान रहे। तो इसी के कारण प्लैंक कांस्टेंट, प्लैंक नियतांक के आधार पर किलोग्राम की परिभाषा को डिराइव किया गया। फॉर्मूला होता है E is equal to H nu. E है ऊर्जा, H है प्लैंक नियतांक और न्यू है आवृत्ति। तो इस आधार पर, प्लैंक नियतांक के आधार पर अब किलोग्राम की परिभाषा बनाई गई है। कई बार क्वेश्चन अब एग्जाम में पूछा भी जाएगा कि किलोग्राम की नई परिभाषा किस आधार पर ली गई है, प्लैंक नियतांक के आधार पर बनाई गई है। मीटर की परिभाषा को कैसे डिफाइन किया गया है? मीटर की परिभाषा को प्रकाश की चाल से डिफाइन किया गया है। प्रकाश की चाल three into ten raise to the power eight metre per second होती है। ये भी जो है ये पूरा राउंड डिजिट में नहीं है। इतने सेकंड में इतने सेकंड में प्रकाश जितनी दूरी तय करेगा वो दूरी कहलाएगा एक मीटर। तो परिभाषा के अनुसार ये बनाया गया है। ये जो डिजिट है ये ऑलमोस्ट इस डिजिट को ही एक्यूरेट फॉर्म में लिखा गया है। और सेकंड की परिभाषा, एक परमाणु घड़ी घड़ी बनाई गई है, एटॉमिक वॉच। इस परमाणु घड़ी में सीजियम का परमाणु लगा है। सीजियम का परमाणु कंपन करता रहता है, दोलन करता रहता है, वाइब्रेशन करता रहता है। एक निश्चित वाइब्रेशन तक, एक निश्चित वाइब्रेशन तक, जैसे ये है कि जब इतने वाइब्रेशन, इतने कंपन कर लेगा तो इतने कंपन करने में जो सम समय लगेगा वो समय कहलाएगा एक सेकंड। तो इस तरीके से मीटर, किलोग्राम, सेकंड की परिभाषाएं अलग अलग आधार पर निकाली गई हैं। <coughs> सर्वमान्य मात्रक एम के एस ही कहलाता है। सी जी एस बहुत ही छोटी यूनिट को कहते हैं। जैसे बल का मात्रक एम के एस सिस्टम में क्या है? एम के एस सिस्टम में बल का मात्रक होता है न्यूटन, जबकि सी जी एस सिस्टम में बल का मात्रक कहलाता है डाइन। एक न्यूटन में कितने डाइन? एक न्यूटन में ten raise to the power five dyne होते हैं। ये न्यूटन क्या है? Kilogram metre per second square. One kilogram metre per second square कहलाता है वन न्यूटन। और डाइन क्या है? One gram centimetre per second square. तो आप देख लीजिए, कन्वर्ट कर लीजिए। एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम यानी कि ten raise to the power three gram, और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, यानी कि ten raise to the power two centimetre. तो ten raise to the power three into ten raise to the power two is equal to ten raise to the power five. तो एक न्यूटन में टेन की पावर फाइव डाइन्स हुआ करते हैं। तो इस तरीके से एम के एस सिस्टम को सी जी एस सिस्टम में कन्वर्ट किया जाता है। अदिश और सदिश राशि में देखिए, जैसे आप अपने घर से मार्केट तक जाते हो तो मार्केट तक जाने पर आपकी जो प्रारंभिक बाइक से जाते हो तो बाइक स्टार्ट करते हो, जैसे ही स्टार्ट करते हो तो बाइक का प्रारंभिक वेग आ जाता है। ये बताइए कि जैसे आपने गणित में सवाल हल किए होंगे, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, speed is equal to distance upon time, इसका भी मात्रक मीटर पर सेकंड है। अब अगर हम यहाँ पर दूरी ना लें, यहाँ पर अगर हम विस्थापन कर दें, विस्थापन और दूरी में अंतर अभी हम लोगों ने चर्चा की है। विस्थापन में परिमाण के साथ साथ दिशा दी गई होती है, दूरी में दिशा नहीं होती है। तो अब यहाँ पर दिशा है तो अब हम इसे चाल ना कह करके कहते हैं वेग, यानी कि वेलोसिटी। दोनों का मात्रक मीटर प्रति सेकंड ही होता है। Pradeep Kumar Yadav seven point two मूलभूत उत्पन्न। अजीत थोड़ा स्पीड बढ़ाइए। अच्छा, इतने में ही आप बताइए, स्पीड तो यही रहेगी, समझना अगर अच्छी तरह से है तो आप इसी स्पीड में समझो तो ज़्यादा बेटर है। वेग और चाल, इन दोनों के बीच में अंतर होता है दिशा का, यानी कि डायरेक्शन का।
अब वेग, आपने बाइक देखी होगी, बाइक में एक राइट हैंड साइड पर एक नॉब लगा रहता है, आप उसको रेस करते हो आपकी बाइक तेज़ भागने लगती है, छोड़ देते हो तो धीमे पड़ जाती है। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं एक्सेलरेटर। ये जो एक्सेलरेटर टर्म बना है ये बना है एक्सेलरेशन से। एक्सेलरेशन जिसे हिंदी में कहते हैं त्वरण। त्वरण का फॉर्मूला होता है वेग परिवर्तन बटे समय, वेग परिवर्तन बटे समय। तो इसका जो मात्रक है वो होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ये कहलाता है त्वरण। अभी प्रदीप कुमार यादव जी आपने एल एम टी जो लिखा हुआ है, ये एल एम टी वैसे तो भौतिकी में विमाएं बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। जैसे अभी हम लोगों ने रेडियन देखा था, द्विविमीय संरचना का कोण ज्ञात करता है, जबकि स्टेरेडियन त्रिविमीय संरचना थ्री डी स्ट्रक्चर का घन कोण ज्ञात करता है। भौतिकी में जो विमाएं होती हैं ये प्रमुख रूप से लंबाई, इसे एल से डिनोट करते हैं, समय इसे टी से डिनोट करते हैं, द्रव्यमान या भार इसे एम से डिनोट करते हैं, ताप थीटा से डिनोट करते हैं और विद्युत धारा को ए एम्पियर से डिनोट किया जाता है। तो ये पांच प्रकार की विमाएं प्रमुख रूप से भौतिकी में ज्ञात की जाती हैं और इन्हीं पांच प्रकार की विमाओं के आधार पर विमीय सूत्र भी निकाले जाते हैं। विमीय सूत्र निकालने के लिए सेम यही फॉर्मूले यूज़ होते हैं जो हम लोगों ने यहाँ पर ऐसे चर्चा की है। तो ये भौतिकी के फॉर्मूले याद करने होते हैं तभी विमीय सूत्र निकलता है। अक्सर एग्जाम में विमीय सूत्र से संबंधित क्वेश्चंस होते हैं। जैसे क्वेश्चन है कि वेग का विमीय सूत्र क्या होगा, वेग का विमीय सूत्र क्या होगा, वेग का विमीय सूत्र क्या होगा। देखिए वेग का विमीय सूत्र होता है, विस्थापन क्या है, विस्थापन है लंबाई, तो यहाँ पर विस्थापन की जगह कैपिटल एल और समय की जगह कैपिटल टी रख दिया। अंश में है एल, हर में है टी, तो जब ये हर ऊपर जाएगा तो इन्वर्स हो जाएगा, L T minus one. तो इस तरीके से ये एल टी माइनस वन, इसे इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है M zero L one T minus one, इस प्रकार से भी इसे लिख सकते हैं। तो ये कहलाता है वेग का और चाल का विमीय सूत्र। इसी प्रकार से अगर त्वरण का विमीय सूत्र निकाला जाए, एक्सेलरेशन का विमीय सूत्र निकाला जाए, तो किस प्रकार से निकाला जाएगा? इसका फॉर्मूला होता है वेग परिवर्तन बटे समय। वेग परिवर्तन का मतलब है वेग, तो त्वरण या एक्सेलरेशन का विमीय सूत्र निकालने के लिए वेलोसिटी अपॉन टाइम, ये फॉर्मूला है। तो वेलोसिटी का डायमेंशनल फार्मूला भी हम लोग निकाल चुके हैं, वेग का L T minus one upon time T. तो अब देखिए हर में फिर से टी आ गया। अब ये हर का टी फिर से अंश में जाएगा, न्यूमरेटर का टी फिर डिनोमिनेटर का टी फिर से न्यूमरेटर में जाएगा। तो न्यूमरेटर में जाने पर अब ये भी इन्वर्स हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, और माइनस माइनस क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं, साइन माइनस का ही रहता है। तो ये हो जाएगा एल टी माइनस टू। तो ये होता है त्वरण का विमीय सूत्र एल टी माइनस टू। इसे M zero L one T minus two इस तरीके से भी लिखा जाता है। तो ये वेग का वेग और त्वरण का विमीय सूत्र हम लोगों ने चर्चा की। Pradeep Kumar Yadav ji, three D volume speed area, हाँ वॉल्यूम स्पीड एरिया। खैर त्वरण, त्वरण का विमीय सूत्र एल टी माइनस टू। अब बल का विमीय सूत्र हम लोग देखते हैं। बल का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण, मास इंटू एक्सेलरेशन। मास यानी कि द्रव्यमान, और मास को कैसे डिनोट करते हैं, एम से। तो ये हो गया कैपिटल एम। त्वरण का विमीय सूत्र अभी हम लोगों ने निकाला एल टी माइनस टू, तो एल टी माइनस टू, तो ये बन गया M one L one T minus two. इसे M L T minus two भी बोला जाता है।
M L T minus two. तो ये होता है बल का विमीय सूत्र। अब बल का विमीय सूत्र निकल गया तो इससे कार्य का विमीय सूत्र निकाला जा सकता है। कार्य का फॉर्मूला होता है बल गुणे विस्थापन, बल गुणे विस्थापन। तो बल का विमीय सूत्र हमें पता है M L T minus two और विस्थापन होता है एल, तो एल और एल मिलकर के हो जाएंगे M L square T minus two. ये होता है कार्य का विमीय सूत्र। कार्य का विमीय सूत्र, वेरी गुड। अब आप बताइए घनत्व का विमीय सूत्र क्या होता है? घनत्व का विमीय सूत्र, डेंसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला, घनत्व का विमीय सूत्र, डेंसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला बताइए जल्दी। घनत्व का विमीय सूत्र, सभी लोग, प्रदीप कुमार यादव, वंदिता, रोहित देव पासवान, सभी ने सही आंसर दिया है। कार्य का विमीय सूत्र M L square T minus two ही होता है। हम पूछ रहे हैं घनत्व का विमीय सूत्र क्या होता है, डेंसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला। आपने पढ़ा होगा घनत्व का जो फॉर्मूला होता है द्रव्यमान बटे आयतन होता है। घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास एम, वॉल्यूम लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, यानी कि एल क्यूब। तो ये होता है M L minus three, M L minus three. Rohit Dev Paswan, Vandita, इन लोगों ने सही आंसर दिया है। प्रदीप कुमार यादव जी ने भी सही आंसर दिया है। घनत्व का विमीय सूत्र होता है एम एल माइनस थ्री। अब बताइए कि प्रेशर या दबाव का विमीय सूत्र क्या होता है? प्रेशर, Ajay Maurya, exchange your WhatsApp number. WhatsApp number कोई एक्सचेंज नहीं करेगा। जो क्वेश्चन अभी पूछ रहे हैं उसका आंसर दीजिए। हाँ, विपिन, रितु शर्मा, अजीत, इन सभी ने सही आंसर दिया है। Ashish, M L minus three होता है घनत्व का। अब हम पूछ रहे हैं दबाव या प्रेशर का विमीय सूत्र क्या होता है? दबाव या प्रेशर का विमीय सूत्र क्या होता है? Very good Pradeep Kumar Yadav ji जी ये एक आंसर मिला तो है बट किसने दिया है ये समझ में नहीं आ रहा है। रितु शर्मा जी ने दिया है या प्रदीप कुमार यादव ने? M L minus one T minus two होता है दबाव का या प्रेशर का विमीय सूत्र। इसका फॉर्मूला है दाब का बल बटे क्षेत्रफल। बल का विमीय सूत्र अभी हम लोगों ने निकाला है। बल का विमीय सूत्र M L T minus two है। M L T minus two upon क्षेत्रफल का एल स्क्वायर, तो ये एल स्क्वायर ऊपर जाएगा, M L minus one T minus two हो जाएगा। वंदिता, आशीष, इन सभी ने सही आंसर दिया है। M L minus one T minus two इसका आंसर होता है दा, दाब का या प्रेशर का विमीय सूत्र। तो अक्सर एग्जाम में अगर भौतिकी से क्वेश्चन रहता है तो विमीय सूत्र से क्वेश्चन पूछ ही लेते हैं। तो जितने भी इस तरीके के फॉर्मूले हैं, सूत्र हैं, वो सब याद कर लीजिए। अगर सूत्र याद रहेगा आपको तो आप इससे आसानी से विमीय सूत्र भी निकाल लेंगे, डायमेंशनल फार्मूला भी ज्ञात कर लेंगे। अब हम लोग चर्चा करते हैं कार्य, ऊर्जा तथा शक्ति के बारे में।
कार्य, ऊर्जा तथा शक्ति, वर्क, एनर्जी एंड पावर। जैसे कोई कुर्सी है या कोई टेबल है, अगर हम उस टेबल को बल लगा करके बल की दिशा में विस्थापित करें तो इसे कार्य करना कहा जाता है। बल लगा करके बल की दिशा में विस्थापित करना कार्य कहलाता है। तो कार्य का फॉर्मूला हो गया बल गुणे विस्थापन। Work is equal to force into displacement. बल गुणे विस्थापन, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। कार्य का अर्थ है किसी भी वस्तु को बल लगा करके बल की दिशा में विस्थापित करना। अब जैसे मान लीजिए कि एक कार्य का जो एम के एस सिस्टम पर मात्रक होता है, मीटर किलोग्राम सेकंड के सिस्टम पर जो मात्रक होता है कार्य का, वो कहलाता है जूल। वैसे एक जूल बराबर एक न्यूटन मीटर होता है। ये एक जूल बराबर एक न्यूटन मीटर है। इसे अगर हम सी जी एस में कन्वर्ट कर दें तो सी जी एस में ये हो जाएगा अर्ग। सी जी एस में कार्य का मात्रक होता है अर्ग। एक जूल में टेन की पावर सेवन अर्ग होते हैं, एक करोड़ अर्ग होते हैं। यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि दो अलग अलग सरफेस बने हुए हैं, एक इस तरीके का सरफेस है और एक ऐसा सरफेस है। यहाँ पर ये चेयर रखी है, इस चेयर को इस तरीके से इस पर कार्य किया जा रहा है और एक चेयर यहाँ रखी है, इस चेयर को इस तरीके से विस्थापित किया जा रहा है। तो कौन सी सतह पर कार्य अधिक करना पड़ेगा और क्यों?
कौन सी सतह पर कार्य अधिक करना पड़ेगा और क्यों? बताइए, कौन सी सतह पर कार्य अधिक करना पड़ेगा और क्यों? पहली वाली सतह पर कार्य ज़्यादा करना पड़ेगा या दूसरी वाली सतह पर कार्य ज़्यादा करना पड़ेगा? बताइए आप लोग। प्रदीप कुमार यादव जी ने कहा है सेकंड वाली पे ज़्यादा करना पड़ेगा, फिर कह रहे हैं पहली वाली पे ज़्यादा करना पड़ेगा। थीटा वन फ्रिक्शन लगेगा ज़्यादा, प्रदीप कुमार यादव जी बोल रहे हैं। अगर मान लीजिए कि फ्रिक्शन जो है, घर्षण बल हमने दोनों ही सरफेस पर चिकना कर दिया है, ऑयल लगा दिया है, ग्रीस कर दिया है, बिल्कुल स्मूथ, बिल्कुल चिकने सरफेस कर दी गई हैं, तब तो फ्रिक्शन नहीं लगेगा। तब कार्य किस पर ज़्यादा करना पड़ेगा? सेकंड पर, because force ज़्यादा लगाना पड़ेगा, बल ज़्यादा लगाना पड़ेगा। आशीष जी बोल रहे हैं, सच्चिदानंद भी बोल रहे हैं दूसरे पर, रितु शर्मा भी दूसरे पर, वंदिता सेकंड पर, प्रदीप कुमार यादव ओके, मान वन होगा कॉस में, और गीतांजलि पहले पर बोल रही हैं, मनदीप कुमार मौर्य दूसरे पर बोल रहे हैं, प्रदीप कुमार यादव पहले वाली पर ज़्यादा बोल रहे हैं, गीतांजलि भी फिर से दूसरे वाले पर बोल रही हैं। थीटा ज़ीरो है सेकंड वाली में, इसीलिए वर्क ज़्यादा होगा। ये रितु शर्मा जी का स्टेटमेंट है और ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। देखिए होता क्या है कि भौतिकी में हर वस्तु के घटक होते हैं। अगर कोण बन रहा है तो घटक होंगे, ऊर्ध्वाधर घटक और क्षैतिज घटक, वर्टिकल कंपोनेंट और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। वर्टिकल कंपोनेंट हमेशा साइन थीटा लिया जाता है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमेशा कॉस थीटा लिया जाता है। ऊर्ध्वाधर घटक हमेशा साइन थीटा होता है, क्षैतिज घटक हमेशा कॉस थीटा होता है। कार्य हमेशा क्षैतिज रूप से किया जाता है, इसी वजह से कार्य का ये जो फॉर्मूला है ये इनकम्प्लीट है। कार्य का पूरा फॉर्मूला होता है force into displacement cos theta, बल गुणे विस्थापन कॉस थीटा।
इसे कहते हैं कार्य का सूत्र। हमेशा कार्य क्षैतिज रूप से ही ज़्यादा किया जाता है। अब हमें पता है कि साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू अगर मिनिमम है तो ज़ीरो है, मैक्सिमम है तो वन है। वन मैक्सिमम वैल्यू होती है और कॉस की मैक्सिमम वैल्यू वन कब आती है? जब कॉस ज़ीरो पर होता है। तो यहाँ पर देखिए कॉस ज़ीरो पर है, कोई कोण नहीं बन रहा है, तो इस वजह से कॉस ज़ीरो होने पर यहाँ पर कॉस ज़ीरो की वैल्यू होगी वन, यानी कि मैक्सिमम वैल्यू होगी, और इसीलिए कार्य सबसे ज़्यादा दूसरी सरफेस पर करना होगा। पहली सरफेस पर कोण बन गया है, चाहे थर्टी डिग्री का ले लीजिए, फोर्टी फाइव का ले लीजिए, सिक्सटी का ले लीजिए। जैसे जैसे आप ज़ीरो से आगे बढ़ेंगे, थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी, तो कॉस की वैल्यू कम होने लगेगी। कॉस नाइन्टी पर आने पर इसकी वैल्यू शून्य हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। अगर हम कहें कि आप किसी भी वस्तु को लंबवत नब्बे डिग्री के कोण पर उठाइए तो कार्य नहीं माना जाता, क्योंकि कॉस ज़ीरो हो जा कॉस नाइन्टी हो जाता है और कॉस नाइन्टी की वैल्यू होती है शून्य, सब कुछ कार्य ज़ीरो हो जाता है। तो इस तरीके से सबसे अधिकतम कार्य करना होगा दूसरी सरफेस पर। <coughs> अगर हम यहीं पर एक और फॉर्मूला लिखें, बल गुणे विस्थापन साइन थीटा, तो यहां पर हमें क्या लिखना होगा? ये किसका फॉर्मूला है? <coughs> प्रदीप कुमार यादव जी पैरेलल में वन, परपेंडिकुलर में ज़ीरो, अपोजिट में negative, very good. Vipin sir second वाली पर, वेरी गुड। मनदीप कुमार मौर्य दूसरी वाली पर, वेरी गुड। सूरज दूसरी वाली पर कार्य ज़्यादा करना होगा, वेरी गुड। अब ये बताइए, बल गुणे विस्थापन साइन थीटा किसका मान होता है, किसका फॉर्मूला होता है? बल गुणे विस्थापन sine theta, force into displacement sine theta. Force into displacement cos theta तो कार्य कहलाता है, वर्क कहलाता है, लेकिन हम यहाँ पूछ रहे हैं बल गुणे विस्थापन साइन थीटा किसी का फॉर्मूला होता भी है या नहीं होता? प्रदीप कुमार यादव जी ने लिखा है कुली के द्वारा किया गया कार्य शून्य होता है। वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर दिया आपने। बल गुणे विस्थापन साइन थीटा किसका फॉर्मूला होता है? सूरज वर्क का है। अच्छा, वर्क का फॉर्मूला अगर ये है तो फिर ये किसका फॉर्मूला है? वर्क का फॉर्मूला यही होता है, ये नहीं होता। क्या ये भी किसी का फॉर्मूला है या नहीं है, ये बताइए।
Pradeep Kumar Yadav work, Vandita work. अगर वर्क का फॉर्मूला ये है तो फिर ये किसका फॉर्मूला है? अभी बोला कि कार्य हमेशा क्षैतिज रूप से होता है, हॉरिजॉन्टली होता है और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमेशा कॉस थीटा होता है, तो यहाँ पर कॉस थीटा आएगा। कार्य हमेशा कॉस थीटा से ही मेजर होता है, साइन थीटा से नहीं। अगर हम यहाँ पर साइन थीटा लिख रहे हैं तो ये किसका फॉर्मूला हो जाएगा? जल्दी बताइए आप लोग। विपिन सर नहीं पता, फिर भी कोशिश करिए, कॉस थीटा की जगह बदल करके केवल साइन थीटा रखना है, ऊर्ध्वाधर घटक रखना है, वर्टिकल कंपोनेंट रखना है। प्रदीप कुमार यादव सर आप बताइए। अच्छा, गीतांजलि कार्य का जी नहीं। प्रदीप जी हम तो बताएंगे ही, एक आध और देख लें अगर शायद किसी का सही आ जाए आंसर। जल्दी बताइए, बल गुणे विस्थापन साइन थीटा किसका मान होता है? मनदीप कुमार मौर्य एक्सेलरेशन का जी नहीं, त्वरण का नहीं होता। बल गुणे विस्थापन sine theta, force into displacement sine theta, ये फॉर्मूला होता है बल आघूर्ण का टॉर्क का। तो कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा कार्य और बलाघूर्ण में, दोनों के घटक अलग अलग होते हैं। बल गुणे विस्थापन साइन थीटा बलाघूर्ण होता है, बल गुणे विस्थापन कॉस थीटा कार्य होता है। विपिन मोमेंटम हो सकता है, राघवेंद्र पावर का जी नहीं, प्रदीप कुमार यादव मोमेंट का जी नहीं, सूरज कॉस हो सकता है। तो ये दोनों अलग अलग फॉर्मूले हैं। बल गुणे विस्थापन साइन थीटा होता है बलाघूर्ण का, टॉर्क का, जबकि बल गुणे विस्थापन cos theta, force into displacement cos theta होता है कार्य का, वर्क का। अब हम लोग देखते हैं कार्य का विमीय सूत्र। अभी हम लोगों ने चर्चा की, निकाला कार्य का विमीय सूत्र M L square T minus two, ये कार्य का विमीय सूत्र होता है, M L square T minus two. और यही M L square T minus two बल बलाघूर्ण का भी विमीय सूत्र होता है, टॉर्क का भी विमीय सूत्र होता है। अब चर्चा करते हैं ऊर्जा के बारे में। ऊर्जा या कि एनर्जी। ऊर्जा और कार्य ये दोनों एक ही हैं, कभी भी इन दोनों में अंतर नहीं किया जा सकता। जो कार्य है वही ऊर्जा है, जो ऊर्जा है वही कार्य है। ऊर्जा और कार्य में कभी भी विभेद नहीं हो सकता। हमेशा कार्य करने पर ऊर्जा उत्पन्न होगी और ऊर्जा जब उत्पन्न होगी तभी कार्य होगा। जैसे हमने अपनी हथेलियों को आपस में रब किया तो ये हम अपनी हथेलियों पर कार्य कर रहे हैं और ये कार्य जो हो रहा है ये कार्य ऊर्जा में परिवर्तित हो रहा है, ऊष्मीय ऊर्जा निकल रही है। तो इस तरीके से कार्य और ऊर्जा हमेशा समान होते हैं, सेम होता है। जो कार्य होता है वही ऊर्जा होता है, जो ऊर्जा होती है वही कार्य होता है। जैसे गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा हाफ एम we square होता है, द्रव्यमान गुणे वेग का स्क्वायर। इसका विमेय सूत्र भी M L minus one T minus two होता है।
M L square T minus two होता है। और स्थितिज ऊर्जा द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण गुणे ऊंचाई, एम जी एच। इसका विमीय सूत्र भी M L square T minus two होता है। देखिए, जब हम बॉल को ऊपर फेंकते हैं तो बॉल को जिस ऊर्जा से ऊपर फेंका ये ऊर्जा कहलाती है गतिज ऊर्जा। जब बॉल ऊंचाई पर जाकर के रुक जाती है तो ये रुकी हुई बॉल में उस समय जितनी भी गतिज ऊर्जा थी वो सारी की सारी स्थितिज ऊर्जा में, पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। और जब फिर से बॉल नीचे की ओर गिरती है तो फिर से ये पोटेंशियल एनर्जी फिर से गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। और जैसे ही बॉल पृथ्वी से टकराती है ये सारी गतिज ऊर्जा फिर से स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो इस तरीके से जहाँ पर गति हो रही है, मूवमेंट हो रहा है, ये कहलाती है काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा। और जहाँ पर विरामावस्था है, रेस्ट की अवस्था है, स्थिर अवस्था है, ये कहलाती है स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी। तो ये दो प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं। <clears throat> Question कई बार पूछा जाता है कि जब बॉल पृथ्वी से टकराती है तो उस समय कौन सी ऊर्जा का कौन सी ऊर्जा में परिवर्तन होता है? गतिज ऊर्जा का स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन होता है। एरोप्लेन अगर चल रहा है तो कौन सी ऊर्जा है? गतिज ऊर्जा है। बॉल को, रबर की बॉल को अगर दबाया हुआ है तो कौन सी ऊर्जा है? स्थितिज ऊर्जा है। हमेशा ऊर्जा और कार्य एक ही होते हैं, कभी भी इनमें अंतर नहीं होता। जो ऊर्जा होती है वही कार्य होता है। देख, जैसे आपने देखा कार्य का विमीय सूत्र, स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा का विमीय सूत्र सबका एक ही है। प्रदीप कुमार यादव जी, मोशन के कारण एक गिरते हुए पिंड के एनर्जी हाइट पे रखा स्टोन, हाँ very good. Vipin, rest state potential energy, very good. तो अभी हम लोगों ने ऊर्जा संरक्षण का नियम देखा, law of conservation of energy देखा। ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट, इसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। Energy can not be created and can not be destroyed, it can be transformed from one state to the other, is called as law of conservation of energy.
तो ऊर्जा ये है, जो कार्य है वही ऊर्जा है। अब बात करते हैं शक्ति के बारे में। ऊर्जा को मापने के लिए जो इकाई होती है वो कहलाती है कैलोरी। ऊर्जा को कैलोरी में मापा जाता है। एक कैलोरी में चार पॉइंट दो जूल होते हैं। अब बात करते हैं शक्ति के बारे में। शक्ति या पावर, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। The rate of work done is called power. कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। The rate of work done is called power. इसका मात्रक होता है जूल प्रति सेकंड। एक जूल प्रति सेकंड को एक वॉट भी कहा जाता है। Watt, kilowatt, megawatt, gigawatt, ये सब शक्ति के मात्रक होते हैं, पावर के मात्रक होते हैं। इसका विमीय सूत्र होता है M L square T minus two upon time T. कार्य बटे समय, कार्य का M L square T minus two और समय का टी, तो ये टी जो है ऊपर जाएगा तो हो जाएगा M L square T minus three. ये होता है शक्ति का विमीय सूत्र, पावर का डायमेंशनल फॉर्मूला। जब भी जैसे हमारे घरों में बिजली आती है तो बिजली को शक्ति कहा जाता है, पावर कहा जाता है। अगर हमने अपने घर में सौ वाट के दस बल्ब एक घंटे तक जलाए हैं, इसे एक यूनिट कहा जाता है। जैसे अगर मान लीजिए कि सरकार ने बिजली का जो किराया रखा है पाँच रुपये प्रति यूनिट रखा है, तो पाँच रुपये प्रति यूनिट, तो इसमें एक यूनिट क्या है? एक यूनिट है एक किलोवाट आवर, एक किलोवाट आवर ये कहलाता है एक यूनिट। अगर हम सौ वाट के दस बल्ब एक घंटे तक जलाएं तब हम सरकार को पाँच रुपया किराया देंगे। उसमें जो बिजली कंजम्पशन होगा वो एक यूनिट का होगा, वन किलोवाट आवर। सौ वाट के दस बल्ब का मतलब सौ इंटू दस एक हज़ार वाट, तो एक हज़ार वाट का मतलब होता है एक किलोवाट। एक किलोवाट को एक घंटे तक जलाएं तो एक यूनिट बिजली का किराया आता है। अब हम ये पूछ रहे हैं कि ये वन किलोवाट आवर किसकी यूनिट है, किसकी इकाई है? वन किलोवाट आवर किसकी इकाई है बताइए। वन किलोवाट आवर शक्ति की इकाई है, ऊर्जा की इकाई है, बल की इकाई है या विद्युत धारा की इकाई है? बताइए ये वन किलोवाट आवर किसकी इकाई है? ये चार ऑप्शन हैं आपके पास। Pradeep Kumar Yadav ji three point six into ten raise power six unit, ये सही नहीं है। देखिए होता क्या है, एक किलोवाट में एक हज़ार वाट होते हैं और एक घंटे में सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड होते हैं। तो अगर हम इन सबको किलोवाट आवर को what second में कन्वर्ट करें, किलोवाट आवर को what second में कन्वर्ट करें, तब आता है three point six into ten की पावर सिक्स what second. तो जो आपने लिखा है Pradeep Kumar Yadav ji three point six into ten की पावर सिक्स यूनिट, ये यूनिट नहीं है, ये एक किलोवाट आवर को what second में कन्वर्ट किया गया है, three point six into ten की power six watt second. Pradeep Kumar Yadav ने लिखा है एनर्जी, अजीत शक्ति की, सच्चिदानंद कुमार लाइट की, विपिन शक्ति की, सूरज दो का। तो इसका सही उत्तर है किलोवाट आवर इकाई है ऊर्जा की, एनर्जी की। देखिए यहाँ पर फॉर्मूला है शक्ति बराबर कार्य बटे समय, तो कार्य बराबर क्या हो गया, शक्ति गुणे समय। शक्ति की इकाई क्या होती है, watt, kilowatt, megawatt, gigawatt. तो यहाँ पर किलोवाट आवर दिया हुआ है, तो किलोवाट आवर, देखिए शक्ति की इकाई किलोवाट, समय की इकाई आवर, तो शक्ति इंटू समय क्या होता है, कार्य। और जो कार्य है वही ऊर्जा है, जो ऊर्जा है वही कार्य है। इसका मतलब क्या हुआ, किलोवाट आवर ऊर्जा की इकाई होती है, एनर्जी की यूनिट होती है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है और आप लोग लगा देते हो शक्ति की इकाई है, विद्युत धारा की इकाई है। जी नहीं, किलोवाट आवर ऊर्जा की इकाई है, एनर्जी की। तो अभी हम लोगों ने मापन से संबंधित कुछ विषयों पर चर्चा की। अब हम लोग गतियों के बारे में कुछ चर्चा करते हैं, मोशन के बारे में। मोशन में गति के नियम, लॉज ऑफ मोशन, सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। भौतिकी में, Physics में कई प्रकार की गतियां होती हैं, जैसे linear motion, horizontal motion, vertical motion, simple harmonic motion और uniform motion, rotational motion, revolution motion, projectile motion, बहुत सारे मोशन होते हैं गतियों में। सबसे पहली बार गति के नियम दिए थे न्यूटन ने। इन्हें न्यूटन के गति के नियम भी कहते हैं, न्यूटन के गति के नियम। न्यूटन ने गति के नियम दिए, न्यूटन ने प्रकाश की तरंग दैर्ध्य को बताया, न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में बताया, न्यूटन ने प्रकाश वैद्युत प्रभाव के बारे में बताया। बहुत सारे भौतिकी के विषयों के बारे में उसने चर्चा की सोलह सौ छियासठ में। इसी के कारण भौतिकी, आधुनिक भौतिकी का जनक माना जाता है न्यूटन को। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा पूछा गया है कि भौतिकी का जनक किसे कहते हैं। लोग आइंस्टीन को, डाल्टन को, एवोगैड्रो को लगा देते हैं और आंसर हो जाता है गलत। भौतिकी का जनक माना जाता है न्यूटन को, फादर ऑफ Physics माना जाता है न्यूटन को।
न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए हैं। न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए हैं। पहला नियम है जड़त्व का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया। जड़त्व का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया। देखिए, लॉ ऑफ इनर्शिया या जड़त्व का नियम में न्यूटन ने कहा कि यदि कोई वस्तु स्थिर है तो तब तक स्थिर रहेगी जब तक उसका उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। यदि कोई वस्तु गतिमान है तो तब तक गतिमान रहेगी जब तक उस पर कोई बाहरी बल ना लगाया जाए। If an object is in stationary condition, it will be in the stationary condition until it is exerted by the exterior force. If an object is in moving condition, it will be in the moving condition until it is exerted by the exterior force. तो इस तरीके से ये कहलाता है जड़त्व का नियम। अगर कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर ही रहेगी, गतिमान है तो गतिमान ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। यदि बाह्य बल लगाया जाएगा तब उसकी अवस्था में परिवर्तन होगा। जैसे बंदूक से निकली हुई गोली जब किसी से टकराती है तब वो वापस गतिमान अवस्था से स्थिर अवस्था में पहुंचती है। तो ये जो टकराने पर बाह्य बल लगा, इस बाह्य बल के कारण ये परिवर्तित हुई। जब आप ट्रेन में बैठे होते हो और ट्रेन एकदम से चलना शुरू करती है तो आपको झटका पीछे की ओर लगता है, आप टकरा करके पीछे की ओर जाते हो। उसका कारण ये है कि जब आप ट्रेन में बैठे होते हो तो आपका जो लोअर पार्ट ऑफ बॉडी है, निचला हिस्सा, ये ट्रेन के गतिमान होने पर आगे बढ़ जाता है, लेकिन जो अपर पार्ट ऑफ बॉडी है, ऊपर का हिस्सा, ये अभी भी विरामावस्था में है और विरामावस्था में रहना चाहता है। इसी वजह से जब ट्रेन आगे बढ़ती है तो विरामावस्था कहाँ रह गई? पीछे की ओर। तो ये ट्रेन के आगे बढ़ने पर विरामावस्था की ओर जाता है, पीछे की ओर जाता है और पीछे जाकर के टकरा जाता है। आप कार में बैठे हो और कार जब मोड़ पर मुड़ती है तो आप मोड़ के दूसरी तरफ में बेंड हो जाते हो, झुक जाते हो। उसका कारण भी यही है, जड़त्व का नियम। आपका अपर पार्ट ऑफ बॉडी विरामावस्था में है और विरामावस्था आप दूसरी तरफ रह गई और वो अपने शरीर को विरामावस्था की तरफ मोड़ लेता है। जब एक लॉन्ग जंपर लॉन्ग जंप करता है तो लॉन्ग जंप करने पर अपने आप को वो दूर से दौड़ करके आता है और तब जंप लेता है, वहीं खड़ा खड़ा जंप नहीं कर लेता।
वहीं खड़ा खड़ा जंप करेगा तो उतनी गति से उतनी दूरी कवर नहीं कर पाएगा। इसी वजह से अपने आप को गतिमान अवस्था में लाने के लिए गतिमान अवस्था में ही अत्यधिक दूरी तय की जाती है। इस वजह से अपने आप को अधिकतम दूरी पर उछालने के लिए अपने आप को गतिमान अवस्था में लाता है और दूर से दौड़ करके आता है। ये सब न्यूटन के गति के पहले नियम के आ, कारण है। चलती हुई ट्रेन में झटका पीछे लगना, अपने आप को शरीर को दूसरी तरफ मोड़ लेना, लॉन्ग जंपर का दूर से दौड़ करके आना, ये सब न्यूटन के पहले नियम के कारण होता है, जिसे कहते हैं जड़त्व का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया। विपिन कह रहे हैं जड़त्व का नियम, मोमेंटम का नियम, action reaction, very good. Ajit, P C S में इन टॉपिक से जो जो क्वेश्चन आ सकते हैं वो भी बताते रहिए। प्रदीप कुमार यादव, अच्छा। विपिन, बंदूक से निकली गोली एक्शन रिएक्शन, हाँ बंदूक से निकली हुई गोली एक्शन रिएक्शन है, लेकिन यहाँ बंदूक से निकली हुई गोली जब किसी से टकराती है उसकी बात हो रही है। टकराने पर वो जो उसकी गतिज ऊर्जा थी वो स्थिर ऊर्जा में परिवर्तित हो गई, उसका जो गतिमान वेग था वो स्थिर अवस्था में आ गया। हम यही कह रहे हैं कि जब वो स्थिर अवस्था में होती है तो स्थिर ही रहती है, जब गतिमान अवस्था में होती है गतिमान ही होती है, जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। तो यहाँ पर जब टकराई तो बाह्य बल लगा कि नहीं लगा? समझते है नहीं या समझने की कोशिश ही नहीं कर रहे। ये कहलाता है लॉ ऑफ इनर्शिया, पहला नियम, जड़त्व का नियम। अब दूसरा नियम है न्यूटन का संवेग का नियम, लॉ ऑफ मोमेंटम, संवेग का नियम। इसमें इन्होंने कहा कि यदि किसी m द्रव्यमान की वस्तु पर a त्वरण लगाया जाए तो उस पर कार्य करने वाला बल एक न्यूटन होगा। तो इन्होंने बल की इकाई अपने ही नाम पर एक न्यूटन रख ली। एम के एस सिस्टम में बल न्यूटन में नापा नापा जाता है, जबकि सी जी एस सिस्टम में बल को डाइन से मेजर किया जाता है। एक न्यूटन में एक लाख डाइन होते हैं। तो ये कहलाता है लॉ ऑफ मोमेंटम, संवेग का नियम। यदि कहीं पर भी वेग, संवेग, आवेग, विस्थापन, त्वरण, इन सब की चर्चा हो रही है तो इसका मतलब है दूसरा नियम लगेगा, संवेग का नियम लगेगा, <clears throat> law of momentum लगेगा। तीसरा नियम तो सभी को पता है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम।
क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, एक्शन रिएक्शन लॉ। हाँ, आकाश कुमार भाटिया ने दीवार पर गेंद फेंकना बिल्कुल सही लिखा है। दीवार पर जब गेंद फेंकी जाती है तो न्यूटन का सेकंड नियम लगता है, संवेग का नियम लगता है, टकरा करके वापस हाथ पे आ जाती है। क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, अगर गांधी जी का नियम था कि अगर कोई एक गाल पर थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल कर देना चाहिए, तो ये गांधी जी का प्रिंसिपल था। लेकिन साइंटिफिक प्रिंसिपल ये है कि हर क्रिया की उतनी ही परंतु विपरीत प्रतिक्रिया होती है। हर क्रिया की उतनी ही परंतु विपरीत प्रतिक्रिया का मतलब है कि जैसे जब हम बंदूक से गोली को छोड़ते हैं तो गोली जितने बल से आगे की ओर बढ़ती है, गोली भी उतना ही बल बंदूक पर पीछे की ओर लगाती है और हमें झटका कंधे पर लगता है। रॉकेट को जितने बल से ऊपर की ओर फेंका जाता है, रॉकेट भी उतना ही बल विपरीत दिशा में पृथ्वी के ऊपर लगाता है और तब ऊपर जा पाता है। हम जब जब चलते हैं तो ज़मीन को, भूमि को जितने बल से पीछे की ओर धकेलते हैं, भूमि भी हमें उतने ही बल से आगे की ओर धकेलती है। नाव जब चलाई जाती है तो नाव में जितने बल से पानी को पीछे की ओर धकेला जाता है, पानी भी उतना ही बल नाव पर आगे की ओर लगाता है और नाव आगे की ओर भागती है। तो ये सब न्यूटन के तीसरे नियम के अनुप्रयोग हैं। These are the applications of third law of Newton, action reaction law. किसी गाड़ी को धक्का देना, रोहित देव पासवान ने भी बिल्कुल सही एग्जाम्पल दिया है। जब गाड़ी को धक्का दिया जाता है तो एक्शन रिएक्शन लॉ होता है। विपिन, रॉकेट का example very good, action reaction law है। आप सभी लोगों ने क्रिकेट खेला होगा। क्रिकेट में जब बैट्समैन बॉल को हिट करता है, बॉल ऊपर से आ रही है और फील्डर जब बॉल को कैच करता है तो कैच कभी भी ऐसे नहीं करता, ऐसे कैच नहीं किया जाता। कैच बॉल को हाथ की दिशा, बॉल की दिशा में हाथ को लाते हैं और तब इस तरीके से बॉल को कैच किया जाता है। तो हाथों को बॉल की दिशा में लाना ये न्यूटन के कौन से नियम के कारण होता है? पहला, दूसरा या तीसरा, या इनमें से कोई नहीं? बताइए।
जल्दी बताइए ये न्यूटन के कौन से नियम के कारण होता है? सब लोग क्रिकेट देखते हैं, क्रिकेट सबका राष्ट्रीय खेल है, वैसे हॉकी है लेकिन देखते सब क्रिकेट ही हैं। रोहित देव पासवान बोल रहे हैं थर्ड लॉ, जी नहीं। विपिन ने भी थर्ड लॉ कहा है। जब बॉल हाथ में नीचे आती है तो हाथ में नीचे आने पर उसकी गति को धीरे धीरे कम करने के कारण हाथों को नीचे लाया जाता है और तब बॉल को कैच किया जाता है। आकाश कुमार भाटिया तीसरा। सूरज कह रहे हैं रॉकेट का ऊपर जाना न्यूटन का एक पहला नियम है, वेरी गुड। रॉकेट का ऊपर जाना पहला नियम है, लेकिन रॉकेट की जो लॉन्चिंग है ये तीसरा नियम है। जब रॉकेट को लॉन्च किया जाता है तो रॉकेट को जितने बल से ऊपर फेंका जाता है, रॉकेट भी उतना ही बल पृथ्वी पर विपरीत दिशा में नीचे लगाता है और तब ऊपर जाता है। अब रोहित देव पासवान ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, सॉरी सर सेकंड लॉ। इसका आंसर है सेकंड लॉ, दूसरा नियम लगेगा, संवेग का नियम, लॉ ऑफ मोमेंटम। देखिए जब बॉल गिर रही होती है तो उस समय बॉल का वेग बहुत ज़्यादा होता है और उस वेग का इतना ज़्यादा बल लगता है कि ये हाथ को तोड़ सकता है, डैमेज कर सकता है। इस वजह से उस वेग को कम करने के लिए जो कीपर है वो बॉल को बॉल की दिशा में अपने हाथ को लाता है ताकि उसका वेग कम हो, उसका बल कम हो। और वेग, बल, संवेग, आवेग ये सब किस फार्मूले में लगते हैं? F is equal to M A, जैसे आपने बताया दूसरे नियम में, इसी के कारण यहाँ पर दूसरा नियम लगेगा। तो ये न्यूटन के तीन नियम हैं। न्यूटन ने अपने ये गति के नियम सोलहवीं शताब्दी में दिए थे। इनसे बहुत पहले एक और साइंटिस्ट थे जिन्होंने गति के नियम दिए, लेकिन ये गति के नियम खगोलीय पिंडों पर आधारित थे, यूनिवर्सल बॉडीज़ पर बेस्ड थे। इनका नाम था केपलर।
केपलर के गति के नियम। देखिए, कॉपरनिकस एक वैज्ञानिक थे। कॉपरनिकस ने सबसे पहली बार बताया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। इससे पहले जितने भी वैज्ञानिक थे, दार्शनिक थे, वो सब ये सोचते थे कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर घूमता है। जब कॉपरनिकस आए तो कॉपरनिकस ने कहा कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है। और फिर केपलर आए, केपलर ने कहा पृथ्वी सूर्य का चक्कर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में लगाती है। तो इस तरीके से केपलर ने गति के नियम दिए, खगोलीय पिंडों की गति के नियम। उन्होंने भी तीन खगोलीय पिंडों की गति के नियम दिए थे। केपलर का पहला नियम था, इसे कहा जाता है दीर्घवृत्ताकार कक्षा का नियम, लॉ ऑफ इलिप्सिस। देखिए वृत्त क्या होता है, वृत्त में, सर्किल में त्रिज्या हर तरफ से समान होती है, इक्वल होती है, जबकि दीर्घवृत्त में या इलिप्स में इस तरीके का दीर्घवृत्त होता है, एक मिनिमम रेडियस होती है और एक मैक्सिमम रेडियस होती है। ब्रह्मांड में जितने भी ग्रह हैं, जितने भी पिंड हैं जो किसी दूसरे का चक्कर लगा रहे हैं, वो सारे के सारे पिंड दीर्घवृत्ताकार कक्षा में ही चक्कर लगाते हैं, ये कहा केपलर ने। जैसे ये सूर्य है और ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी सूर्य का चक्कर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में लगाती है, चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में लगाता है। हमारा जो सौरमंडल है ये गैलेक्सी का चक्कर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में लगाता है। तो इस तरीके से खगोलीय पिंडों की जो गति होती है वो दीर्घवृत्ताकार कक्षा में होती है, जिसमें से एक मैक्सिमम डिस्टेंस होती है, एक मिनिमम, एक अत्यधिक दूरी होती है और एक निम्नतम दूरी होती है। ये पहला नियम था दीर्घवृत्ताकार कक्षा का नियम। फिर इनका केपलर का दूसरा नियम आया समान क्षेत्रफल का नियम। समान क्षेत्रफल का नियम, law of equal areas. Law of equal areas में इन्होंने कहा कि जैसे मान लीजिए ये सूर्य है, ये पृथ्वी है, एक महीने के बाद पृथ्वी घूम करके यहाँ पर आ गई, इतना क्षेत्रफल कवर किया पृथ्वी ने एक महीने में। अब उत्तरायण का समय था, अब दक्षिणायन का समय जब हुआ, पृथ्वी यहाँ पर थी, एक महीने के बाद पृथ्वी घूम करके यहाँ आ गई, तो ये जो समय था ये भी एक महीने का था। इस एक महीने में इतना क्षेत्रफल तय किया पृथ्वी ने। तो ये कहते हैं कि पृथ्वी समान समय में समान क्षेत्रफल तय करती है। अगर समय समान है तो क्षेत्रफल भी समान होगा, यानी कि ये एरिया और ये एरिया दोनों बराबर होंगे। ये इनका दूसरा नियम था केपलर का, समान क्षेत्रफल का नियम। The earth covers equal area in equal time, पृथ्वी समान समय में समान क्षेत्रफल तय करती है। इनका तीसरा नियम सबसे महत्वपूर्ण नियम है। तीसरा नियम कहलाता है लॉ ऑफ हार्मनी, सौहार्द का नियम। इसमें इन्होंने कहा कि जैसे हमारी पृथ्वी है, ये पृथ्वी ये पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, ये पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आर है। पृथ्वी पूरा सूर्य का चक्कर लगा करके वापस इस स्थान पर तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में आ जाती है। ये जो दो पाँच दिन हैं इसे तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे कहा जाता है। ये जो छः घंटे हैं यही छः घंटे छः चौक चौबीस, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, चार साल के बाद चौबीस घंटों में कन्वर्ट हो जाते हैं और एक नया दिन स्टार्ट हो जाता है। फरवरी में उनतीस दिन की फरवरी हो जाती है, लीप ईयर हो जाता है हर चौथे साल पर। तो इस तरीके से ये पृथ्वी का परिक्रमण काल है, रिवोल्यूशन टाइम, पूरा समय लगाती है तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे का समय पूरा घूमने में, चक्कर लगाने में। तो इन्होंने कहा कि पृथ्वी के परिक्रमण काल का वर्ग पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी के तृतीय घात के समानुपाती होता है। The square of the revolution time of earth is directly proportional to the cube of the distance between earth and sun. Ashok Kumar Bhatia कह रहे हैं प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में परिक्रमा करते हैं। Very good. Vipin, समान एरिया का नियम, वेरी गुड। सुनील, आपका कमेंट किसी को दिख रहा है? हाँ दिख रहा है।
Vipin, leap year per four years, very good. Leap year क्यों होता है? क्योंकि पृथ्वी का परिक्रमण काल तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे है। यही छः घंटे छः चौक चौबीस, यानी कि एक दिन में परिवर्तित हो जाते हैं चौबीस घंटे में। Akash Kumar Bhatia, T square is directly proportional to R cube, very good. ये केपलर का तीसरा नियम है। तो ये तीन नियम दिए थे केपलर ने आज से एक हज़ार साल पहले। फिर न्यूटन ने इन केपलर के नियमों को पढ़ा और पढ़ करके फिर अपना कंक्लूजन निकाला कि जैसे ये सूर्य है, ये पृथ्वी है, सूर्य का द्रव्यमान एम वन है, पृथ्वी का द्रव्यमान एम टू है, तो इन्होंने पृथ्वी और सूर्य के बीच में जो गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है, जिसके कारण पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, उस बल का मान इन्होंने निकाला। F समानुपाती है, बल, गुरुत्वीय बल समानुपाती है दोनों पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल के और इन दोनों पिंडों के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। और जब ये अनुपाती का चिन्ह हटता है तो एक कांस्टेंट आ जाता है G M one M two upon R square. यहाँ पर g जो है इसे सार्वत्रिक नियतांक कहते हैं, सार्वत्रिक नियतांक, यूनिवर्सल कांस्टेंट। इसकी वैल्यू न्यूटन ने बताई six point six seven into ten raise to the power minus eleven newton metre square per kilogram square. ये कैपिटल जी की वैल्यू बताई है, सार्वत्रिक नियतांक। इस ब्रह्मांड में जितनी भी वस्तुएं किसी वस्तु का चक्कर लगा रही हैं, चाहे वो पृथ्वी और सूर्य हो, चाहे वो चंद्रमा और पृथ्वी हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन हो, चाहे वो गैलेक्सी और तारामंडल हो, कुछ भी हो, सभी में एक सार्वत्रिक नियतांक आएगा, कैपिटल जी आएगा, जिसका मान six point six seven into ten raise to power minus eleven newton metre square per kilogram square होता है। और इन्होंने स्मॉल जी यानी कि गुरुत्वीय त्वरण का मान nine point eight metre per second square बताया। तो ये कैपिटल जी और स्मॉल जी की वैल्यू न्यूटन ने बताई केपलर के नियम के बाद।
अब अगर हम आपसे एक क्वेश्चन पूछें, ये क्वेश्चन पूछा भी गया था एक बार एग्जाम में कि अगर पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आधी कर दी जाए, पृथ्वी, क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी यदि आधी कर दी जाए तो पृथ्वी का परिक्रमण काल कितने दिनों का हो जाएगा, पृथ्वी का एक वर्ष कितने दिनों का हो जाएगा यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आधी कर दी जाए? बताइए answer. Vipin ji universal constant, very good, आपने सही लिखा है। आकाश कुमार भाटिया ने सही गुरुत्वीय बल का नियम दिया है। अब एक क्वेश्चन है, थोड़ा सा मैथ है, सब कुछ बोर्ड पे सामने लिखा हुआ है। अगर पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो पृथ्वी का परिक्रमण काल कितने दिनों का हो जाएगा, पृथ्वी का एक वर्ष कितने दिनों का हो जाएगा, बताइए जल्दी से। अजीत कह रहे हैं बढ़ जाएगा, राम लिख रहे हैं चौरासी मिनट, इक्यानवे पॉइंट दो पाँच days, एक सौ बयासी पॉइंट पाँच days, एक सौ पंद्रह पॉइंट सेवन फाइव days, एक सौ उनतीस पॉइंट ज़ीरो फाइव days. बताइए इन चारों में से आ, आ, आंसर आपका। यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो पृथ्वी का परिक्रमण काल कितना हो जाएगा, पृथ्वी का एक वर्ष कितना हो जाएगा? जल्दी बताइए आंसर। केवल थोड़ा सा ही आपको दिमाग लगाना है और कुछ नहीं करना है, बाकी सब कुछ हम चर्चा कर चुके हैं, बता चुके हैं आपको।
सुनील लिख रहे हैं सेकंड वाला गुरुजी, आकाश सेकंड वाला, Dharmendra Yadav one eighty two point five days, Sunil one eighty two point one two, Ritesh second वाला, प्रदीप कुमार यादव फोर्थ वाला, Sunil one eighty two point five, Suraj B B B होगा। मतलब यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो पृथ्वी का परिक्रमण काल कितने दिनों का हो जाएगा? सूरज बी सही होगा। चंदन one eighty two point five days. ये सब क्वेश्चन एग्जाम में पीसीएस में पूछे गए हैं, पर आप लोग ध्यान देते नहीं हो, लगाते हो नहीं क्वेश्चन, बस करना है, चल रहा है। अभी तक केवल एक ही सही आंसर मिला है। और बताइए जल्दी से आप लोग, यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो पृथ्वी का परिक्रमण काल कितने दिनों का हो जाएगा? सारा कुछ आपको सामने बोर्ड पर दिख रहा होगा, कुछ भी आपको नहीं करना है। सुनील कह रहे हैं वो भी हाफ हो जाएगा। कौन से फार्मूले से हाफ हो जाएगा? कौन सा ऐसा फार्मूला हमने बताया जिसमें दूरी कम होने पर समय आधा हो जाता है? हाँ, विपिन ने अब सही आंसर दिया है। सबसे पहला आंसर दिया था प्रदीप कुमार यादव जी ने, फोर्थ वाला, और इसका सही आंसर है चौथा आंसर जो विपिन ने अब लिखा है, one twenty nine point zero five days. यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो पृथ्वी का परिक्रमण काल यानी कि टी कितना हो जाएगा? तो इसमें क्या दिया है, दो ही चीज़ें तो दी गई हैं, दूरी कम हो जाए, समय पूछ रहा है। दूरी और समय के बीच में किसने रिलेशनशिप बताई थी? केपलर ने। केपलर का तीसरा नियम क्या है? परिक्रमण काल का वर्ग इनके बीच की दूरी के तृतीय घात के समानुपाती होता है। तो अगर हम मान लें कि इस समय समय लग रहा है तीन सौ पैंसठ दिन का, तो अब कितना हो जाएगा, x हो जाएगा। अभी इस समय दूरी कितनी है, r कितनी कर दी गई, r by two. तो फॉर्मूले में रख दीजिए तीन सौ पैंसठ अपॉन x का whole square is equal to r by r by two का होल क्यूब। ये r और ये r cancel, ये टू ऊपर आएगा, एट हो जाएगा, टू का क्यूब एट होता है। अब ये तीन सौ पैंसठ अपॉन एक्स का स्क्वायर है, जब ये बराबर के इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, under root two root two. तो तीन सौ पैंसठ upon x is equal to two root two, x is equal to तीन सौ पैंसठ अपॉन टू रूट टू, और रूट टू की वैल्यू होती है one point four one four. जब ये वैल्यू रखेंगे तो आंसर आएगा one twenty nine point zero five days. इसमें कहाँ पर हमने फार्मूला दिया कि अगर दूरी आधी हो जाए तो समय आधा हो जाएगा? सभी लोग आंसर one eighty two point five दे रहे थे। थोड़ा तो कैलकुलेशन कीजिए, थोड़ा तो मैथ कीजिए। इसमें कौन सी रॉकेट साइंस लग गई, सिंपल मैथ है। केपलर के तीसरे नियम से हल हो गया, सॉल्व हो गया। तो अभी हम लोगों ने चर्चा की मापन तथा गतियों के बारे में। अब हम लोग अपना अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। इसी में ही दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल होता है। न्यूटन पर मीटर स्क्वायर इसका मात्रक होता है। इसमें पास्कल का सिद्धांत सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पास्कल्स लॉ, इन्होंने हाइड्रोलिक प्रेशर, द्रव के दाब के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। पास्कल का सिद्धांत था कि जैसे ये एक द्रव से भरा हुआ कोई कंटेनर है जिसमें हमने अलग अलग जगहों पर अलग अलग छिद्र किए हुए हैं, तो जो छिद्र से पानी गिरेगा सबसे ऊपर की हाइट से जो दबाव लगेगा उससे गिरेगा। यहाँ पर हाइट केवल इतनी है तो सबसे कम दूरी पर गिरेगा, इससे थोड़ा सा ज़्यादा और इससे सबसे ज़्यादा दूरी पर गिरेगा। तो इस तरीके से इन्होंने ये पास्कल का सिद्धांत दिया। ये पास्कल का सिद्धांत हाइड्रोलिक प्रेशर पर बेस था, पानी के दबाव के सिद्धांत पर आधारित था। पास्कल के सिद्धांत के आधार पर बर्नौली ने भी सिद्धांत दिया कि जैसे आप पानी पाइप में देते हो तो पाइप में, ये पाइप है, इस पाइप में ये पानी बह रहा है। अब जैसे ही आप इस पाइप को मोड़ देते हो इस तरीके से, तो जो प्रेशर लग रहा था वो प्रेशर अब बढ़ जाता है। इस स्थान पर दबाव बहुत अधिक हो जाता है। उसका कारण ये है कि बल बटे क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती है दबाव। क्षेत्रफल कम होगा दाब बढ़ जाएगा, क्षेत्रफल बढ़ जाएगा दाब कम हो जाएगा। तो इस कारण यहाँ पर हमने दबाने पर पाइप को दबाया तो दाब जो क्षेत्रफल था वो कम कर दिया, क्षेत्रफल कम कर दिया तो दबाव बढ़ गया। तो ये होता है बर्नौली का सिद्धांत। P one V one is equal to P two V two, very good.
पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव होता है कि जैसे अगर हम एक ग्लास में पानी भरें, ये ग्लास है मान लीजिए, तो इस ग्लास में जब पानी ऊपर तक भरते हैं तो पानी कभी भी यहाँ तक नहीं होता, पानी ऐसे भरता है, ऐसे कर्व बनाता है, गोला बनाता है, इसके कोनों पर यहाँ पर चिपक जाता है और ऊपर तक भर जाता है। तो ये किस कारण से होता है? ये पृष्ठ तनाव के कारण से होता है। हमेशा सबसे कम पृष्ठ तनाव एक गोले का ही होता है, क्योंकि गोले का क्षेत्रफल सबसे कम होता है। इसी वजह से इस ब्रह्मांड में जितने भी पिंड हैं वो सब गोलाकार अवस्था में पाए जाते हैं, क्योंकि वो अपने आप को पृष्ठ तनाव के कारण सबसे कम क्षेत्रफल में परिवर्तित कर लेते हैं और सबसे कम क्षेत्रफल एक गोले का होता है। बूंद जब गिरती है तो बूंद भी गोलाकार अवस्था में ही पृथ्वी पर गिरती है, बारिश की बूंदें, क्योंकि वो अपने आप को पृष्ठ तनाव के कारण सबसे कम क्षेत्रफल में परिवर्तित कर लेते हैं। जब हम तेल की बूंद को पानी के ऊपर गिराते हैं तो ये पानी की बूंद पानी ये तेल की बूंद पानी के ऊपर तैरती रहती है, एक सतरंगी रंग सा बना लेती है। ये जो सतरंगी रंग है, ये सतरंगी रंग पृष्ठ तनाव के कारण ही होता है, सरफेस टेंशन के कारण ही होता है। तेल का जो घनत्व है पानी के घनत्व से कम है, जिसके कारण तेल पानी के अंदर नहीं जा पाता, तेल पानी से मिक्स नहीं हो पाता और इसी के कारण तेल ऊपर तैरता रहता है और फैल जाता है पानी की सतह पर। पृष्ठ तनाव के कारण बल उत्पन्न होते हैं जिन्हें आसंजक बल, ससंजक बल कहा जाता है। आसंजक बल हमेशा विपरीत कणों में उत्पन्न होते हैं, ससंजक बल हमेशा समान कणों के बीच उत्पन्न होते हैं। इन्हें एडहेशन फोर्स और कोहेशन फोर्स कहा जाता है। जैसे जब पेड़ पौधों में पानी दिया जाता है तो पानी में जो जैसे ये जड़ें हैं पेड़ पेड़ों की, यहाँ ये पत्तियाँ हैं, तो जड़ों से पानी ऊपर पत्तियों तक पहुंच जाता है। जड़ों में जाइलम और फ्लोएम नाम के संवहनी ऊतक पाए जाते हैं। ये नलिकाएं होती हैं, बहुत पतली पतली सी नलिकाएं। जाइलम जल को जल का परिवहन करती है, फ्लोएम जो है पोषक तत्वों का परिवहन करती है। और ये जड़ों से मिट्टी तक, मिट्टी से ऊपर पहुंच जाते हैं, पेड़ पौधों में पत्तियों तक आ जाते हैं। वो किस बल के कारण होता है? वो भी एक प्रकार का बल है जिसे केशिकात्व कहते हैं। केशिकात्व के कारण होता है, कैपिलरी फोर्स के कारण। ये कैपिलरी फोर्स, जैसे आप सभी लोगों में से जिनका भी साइंस बैकग्राउंड होगा, उनको प्रयोगशाला में एक बहुत पतली सी ट्यूब दी जाती है, कांच की बनी हुई। ये पानी का भरा हुआ बीकर है। इस बीकर में जब इस पतली सी कांच की नली को रखा जाता है, इसे केशिका नली, कैपिलरी ट्यूब कहते हैं। तो कैपिलरी ट्यूब में पानी अपने आप ऊपर तक चढ़ जाता है। उसका कारण यही बल है जिसे केशिकात्व कहते हैं। केशिकात्व बल आसंजक और ससंजक बलों के लगने के कारण उत्पन्न होता है। पानी और पानी के कणों कणों के बीच में ससंजक बल, कोहेशन फोर्स, पानी और कांच के बलों कणों के बीच में एडहेशन फोर्स, आसंजक बल। तो इस तरीके से इन दोनों बलों के ही कारण केशिकात्व उत्पन्न होता है, कैपिलरी फोर्स। और जहाँ पर भी पेड़ पौधों में पानी की ज़रूरत होती है, यही कैपिलरी फोर्स के द्वारा ही पानी एक जगह से दूसरी जगह तक जाता है। रुई को अगर हम भिगोएं तो पूरी रुई भीग जाती है, उसका कारण भी यही केशिकात्व है, कैपिलरी फोर्स, पृष्ठ तनाव। अभी हम लोगों ने चर्चा की गति के नियमों के बारे में। गति के नियम में भी कई प्रकार के नियम होते हैं। जैसे अगर हम क्षैतिज गति की बात करें, क्षैतिज गति अगर आप अपने घर से मार्केट तक प्रारंभ करते हो अपनी बाइक को, तो प्रारंभिक वेग, इनिशियल वेलोसिटी मान लिया u है, अंतिम वेग जो है ये मान लिया v है। अपने घर से मार्केट तक चली गई दूरी s है, इस दूरी में लगने वाला समय t है, और ये समय पूरा करने में जो त्वरण उत्पन्न हुआ ये त्वरण a है। तो गति के न्यूटन के नियम के आधार पर तीन नियम बनाए गए हैं, तीन समीकरण।
गति का पहला समीकरण है v is equal to u plus A T। दूसरा समीकरण है s is equal to U T plus half A T square और तीसरा समीकरण है v square is equal to u square plus two A S। ये लैंप की बत्ती, जैसा कि आकाश कुमार भाटिया ने आंसर दिया है, केशिकात्व के कारण होता है। Very good. तो ये गति के क्षैतिज गति के समीकरण हैं। जब आप अपने घर से बाजार तक, मार्केट तक, कॉलेज, यूनिवर्सिटी तक जाते हो तो ये गति के समीकरण वर्क करते हैं। Dharmendra Yadav ji, v is equal to u plus A T होता है, यू ए टी नहीं होता। अगर हम बॉल को ऊपर की ओर फेंकें तो बॉल एक निश्चित ऊंचाई पर जाकर के रुक जाती है और रुकने के बाद बॉल फिर से नीचे की ओर गिरती है। जब बॉल नीचे की ओर गिरती है तो वहाँ पर रुकी हुई जो अवस्था थी वो उसकी स्थितिज अवस्था थी, पोटेंशियल एनर्जी थी। तो वहाँ पर जितनी भी उसका वेग था, जितना भी उसकी गति थी, वो सब शून्य हो गई। तो इस कारण जितने भी ये पॉजिटिव साइन आपको दिख रहे हैं ऊर्ध्वाधर गति में, ये सब नेगेटिव हो जाते हैं। वर्टिकल मोशन में ये सब नेगेटिव हो जाते हैं। V is equal to U minus G T। अब जो त्वरण लगेगा ये त्वरण पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण ही लगेगा। H is equal to U T minus half G T square और V square is equal to U square minus two G H। ये ऊर्ध्वाधर गति के समीकरण हैं, हॉरिजॉन्टल मोशन के इक्वेशंस हैं। Pradeep Kumar Yadav ji, H S is equal to U T plus two A S, ये सब सारे समीकरण जोड़ दिए आपने। U T plus half A T square होता है। ऊर्ध्वाधर गति में हमेशा अंतिम वेग जो है, अंतिम वेग v हमेशा शून्य होता है, जैसा कि धर्मेंद्र यादव जी ने लिखा है। V अंतिम वेग ऊर्ध्वाधर गति में हमेशा शून्य होगा। तो ये क्षैतिज गति का समीकरण, ये ऊर्ध्वाधर गति के समीकरण। एक और प्रकार की गति होती है जिसे प्रक्षेप्य गति कहते हैं। प्रक्षेप्य गति, प्रोजेक्टाइल मोशन।
प्रक्षेप्य गति, प्रोजेक्टाइल मोशन। जैसे कि मान लीजिए कि आपने बॉल फेंकी, तो बॉल या मिसाइल लॉन्च किया तो मिसाइल एक परवलयाकार पथ बना करके वापस पृथ्वी पर आकर के गिर जाती है। तो जब भी कोई गति परवलयाकार पथ में हो तो ये गति कहलाती है प्रक्षेप्य गति, प्रोजेक्टाइल मोशन। परवलयाकार पथ में गिरने के कारण अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि जैसे हमारी जो भारत में जो मिसाइल है जो सबसे ज़्यादा दूरी तक मार करने में सक्षम है वो है अग्नि पाँच। अग्नि पाँच का जो रेंज है, परास है, वो है पाँच हज़ार किलोमीटर से अधिक। हाँ प्रदीप कुमार जी, परास पाँच हज़ार किलोमीटर से अधिक है अग्नि पाँच का। तो अगर अग्नि पाँच को लॉन्च करना है, अग्नि पाँच को कहा जाता है I C B M, intercontinental ballistic missile. किसी भी चीज़ को फेंकना हो, गोला फेंकना हो, भाला फेंकना हो, चक्का फेंकना हो, मिसाइल लॉन्च करना हो, बॉल फेंकनी हो, हर चीज़ एक परवलयाकार पथ बना करके वापस पृथ्वी पर आ जाती है। ऊर्ध्वाधर गति में हमेशा नब्बे डिग्री के कोण पर फेंका जाता है, तब वो एक ऊंचाई पर जाकर के वापस पृथ्वी पर उसी स्थान पर गिरती है। नब्बे डिग्री के अतिरिक्त अगर हम किसी अन्य डिग्री पर उसे फेंकें तब वो वापस परवलयाकार पथ बनाते हुए पृथ्वी पर आकर के गिरेगी। तो हम कितने डिग्री के कोण पर उसे फेंकें कि वो सबसे अधिक दूरी पर जाकर के गिरे, अधिकतम परास प्राप्त हो, बताइए आप। किसी भी मिसाइल को भाला फेंक, चक्का फेंक प्रतियोगिता में, गोला फेंक प्रतियोगिता में, बॉल फेंकने में हम उसे कितने कोण पर फेंकें कि वो अधिकतम परास प्राप्त करे, अधिकतम दूरी पर जाकर के गिरे, बताइए आप लोग जल्दी से इसका आंसर। धर्मेंद्र यादव जी का आंसर आया है पैंतालीस, वेरी गुड आंसर, बिल्कुल सही है। पैंतालीस डिग्री के कोण पर उसे फेंका जाए तो उस अधिकतम परास प्राप्त करेगा, सबसे अधिक दूरी पर जाकर के गिरेगा। प्रदीप कुमार यादव जी कह रहे हैं साइन कॉस का एंगल बनेगा। Pradeep Kumar Yadav पैंतालीस degree, sine cos का एंगल बनेगा।
देखिए होता क्या है, बनता तो साइन कॉस का एंगल है। जैसे अभी हमने चर्चा की कि ऊर्ध्वाधर घटक और क्षैतिज घटक होते हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल फैक्टर होते हैं। वर्टिकल फैक्टर हमेशा साइन थीटा होता है, हॉरिजॉन्टल फैक्टर हमेशा कॉस थीटा होता है। अगर हमें ये निकालना है कि कितना कितने कोण पर फेंका जाए, तो कितने कोण पर फेंकने से पहले हम ये निकाल लें कि यहाँ से मिसाइल को यहाँ तक जाने में कितना समय लगेगा, और समय निकालने के लिए यहाँ से यहाँ तक जाने में समय निकाल लें और फिर यहाँ से यहाँ तक आने में समय निकाल लें, ये दोनों समय बराबर ही होंगे। तो यहाँ से यहाँ तक आने में लगा समय निकालते हैं, तो ये जो है नीचे से ऊपर फेंका गया है, यानी कि ऊर्ध्वाधर गति लगी है। ऊर्ध्वाधर गति का पहला नियम v is equal to u minus g t लगेगा। और अभी हमने बताया जब भी कोई चीज़ ऊपर फेंकी जाती है तो अंतिम वेग हमेशा शून्य होता है, यानी कि u minus G T हो गया। तो ये हो गया u is equal to g t, t is equal to u upon g, और ऊपर फेंका गया है तो घटक लग गया साइन थीटा का। ये यहाँ से यहाँ तक आने में लगा समय है, इतना ही समय यहाँ से यहाँ तक आने में लगेगा, तो टोटल टाइम हो जाएगा टू टी, यानी कि two u sine theta upon g. अब हमने यहाँ से यहाँ तक आने में लगा समय निकाल लिया। अब हम ये निकाल लें कि यहाँ से यहाँ तक आने में कितना विस्थापन हुआ, कितनी दूरी या कितना परास हुआ। तो विस्थापन निकालने के लिए होता है फॉर्मूला वेग is equal to विस्थापन बटे समय। तो विस्थापन is equal to वेग गुणे समय। यहाँ पर जो वेग है ये क्षैतिज वेग है, यानी कि u cos theta into time t। तो u cos theta, ये जो t निकाला है ये यहाँ पर रख दें, two u sine theta, two u sine theta upon g। U और u मिलकर के हो जाएगा u square, u square two sine theta cos theta upon g। ये जो टर्म है two sine theta cos theta, इसे कहते हैं साइन टू थीटा।
तो यहाँ पर हो जाएगा परास R is equal to U square sine two theta upon g. तो परास हमें अधिकतम ज्ञात करना है और यहाँ पर आया है साइन थीटा, कॉस थीटा नहीं आया। देखिए प्रदीप कुमार यादव जी, आपने साइन थीटा कॉस थीटा का कहा था, यहाँ पर केवल साइन थीटा का फैक्टर आया है और साइन थीटा में मैक्सिमम वैल्यू होती है वन, मिनिमम वैल्यू होती है शून्य। हमें मैक्सिमम वैल्यू पता करनी है क्योंकि मैक्सिमम परास प्राप्त करना है। मैक्सिमम परास प्राप्त करने के लिए साइन की वैल्यू होनी चाहिए वन, और साइन की वैल्यू वन कब होती है? जब साइन नाइन्टी डिग्री पर होता है। तो sine two theta is equal to sine ninety, two theta is equal to ninety degree, theta will be forty five degree. आया समझ में? तो इस तरीके से निकाला जाता है प्रक्षेप्य गति को, प्रोजेक्टाइल मोशन को। जब भी कोई वस्तु नब्बे डिग्री के अतिरिक्त किसी अन्य स्थान पर फेंकी जाती है तो अधिकतम दूरी प्राप्त करने के लिए उसे पैंतालीस डिग्री के कोण पर फेंकना पड़ेगा। हाँ प्रदीप कुमार यादव जी, नब्बे डिग्री के एंगल पर अगर फेंका जाएगा तो वो ऊर्ध्वाधर गति कहलाएगी, तब उसे प्रक्षेप्य गति नहीं कहा जाएगा, प्रोजेक्टाइल मोशन नहीं कहा जाएगा। प्रोजेक्टाइल मोशन उसे ही कहा जाता है जब भी कोई वस्तु परवलयाकार पथ बनाते हुए पृथ्वी पर आकर के गिरे। तो अगर अग्नि पाँच को लॉन्च करना है, हमारे देश की एकमात्र आई सी बी एम है, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि पाँच। तो अग्नि पाँच की अधिकतम दूरी पाँच हज़ार किलोमीटर से अधिक है, तो उसे पैंतालीस डिग्री के कोण पर अगर हम लॉन्च करें तो वो सबसे अधिकतम दूरी पर जाकर के गिरेगी।
अब हम लोग बात करते हैं एक समान वृत्तीय गति की। एक समान वृत्तीय गति में जैसे मान लीजिए कि ये एक वृत्त है, इस वृत्त में कोई व्यक्ति साइकिल चला रहा है बीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से, तो बीस मीटर प्रति सेकंड की चाल से अगर वो चला रहा है तो उसकी जो वेग है वो यहाँ भी बीस मीटर प्रति सेकंड है, यहाँ भी बीस मीटर प्रति सेकंड है, यहाँ भी बीस मीटर प्रति सेकंड है और यहाँ भी बीस मीटर प्रति सेकंड है। तो यदि कोई वस्तु एक वृत्त में समान वेग से गति करती है तो उसे एक समान वृत्तीय गति कहा जाता है। एक समान वृत्तीय गति में त्वरण कितना होता है? एक समान वृत्तीय गति में यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में एक्सेलरेशन कितना होता है? जल्दी बताइए। ये साइकिल चला रहा है तो इस साइकिल में, या आप समझ लीजिए बाइक चला रहा है तो बाइक में जो राइट हैंड साइड पर नॉब लगी रहती है उसे एक्सेलरेटर कहते हैं। अगर वो बीस मीटर प्रति सेकंड पर ही चला रहा है तो उसे एक्सेलरेटर लेने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, वो जहाँ पर था वहीं पर रहेगा। एक्सेलरेटर ना तो उसने लिया ना छोड़ा, तो एक्सेलरेशन हुआ ही नहीं, यानी कि एक्सेलरेशन होगा शून्य, त्वरण होगा ज़ीरो। एक समान वृत्तीय गति में त्वरण हमेशा शून्य होता है। उसका कारण यह है कि जब वो इस तरीके से साइकिल चला रहा था ऐसे, तो उसकी दिशा जब वो यहाँ थी तब वो था ऐसा, जब वो बाइक यहाँ थी तो त्वरण की दिशा यहाँ थी, जब वो त्वरण की दिशा यहाँ पहुँच गई फिर त्वरण की दिशा यहाँ पहुँच गई, यानी कि त्वरण की दिशा कोई फिक्स नहीं है, त्वरण की दिशा बदल रही है और कोई भी त्वरण की दिशा नहीं है जिसके कारण त्वरण शून्य होगा। इसे कहते हैं एक समान वृत्तीय गति, uniform circular motion. Pradeep Kumar Yadav ji ने सही आंसर दिया है शून्य, विपिन ने भी सही आंसर दिया है। एक समान वृत्तीय गति में त्वरण शून्य होता है, वेग एक समान होता है, दिशाएं परिवर्तित होती रहती हैं।
एक समान वृत्तीय गति में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैसे एक समान वृत्तीय गति में इनमें से क्या शून्य होगा। ऑप्शन है विस्थापन, ऑप्शन है वेग, दिशाएं, त्वरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आंसर है त्वरण। तो त्वरण भी शून्य है, विस्थापन भी शून्य है, क्योंकि ये यहाँ पर घूम करके फिर यहीं पर आ रहा है, दोनों ही शून्य होंगे। सरल आवर्त गति, सिंपल हार्मोनिक मोशन। देखिए अगर हम एक बॉल लें, एक बॉल में धागा बांधें और उसे इस तरीके से सस्पेंडेड करें, इस तरीके से उसको पेंडुलम बनाएं और पेंडुलम को अगर हम धक्का दें तो पेंडुलम को धक्का देने पर पेंडुलम अधिकतम दूरी पर आकर के यहाँ पर आ जाएगा और फिर वो वापस अपनी विरामावस्था पर आएगा और वापस अपनी विरामावस्था पर आकर के उतनी ही दूर दूसरी डायरेक्शन में जाएगा और फिर वो वापस अपनी विरामावस्था में आएगा। तो इसे कहते हैं सरल आवर्त गति। यदि कोई लोलक एक निश्चित समयांतराल पर अपनी विरामावस्था पर आता है उसे सरल आवर्त गति या सिंपल हार्मोनिक मोशन कहा जाता है। हाँ विपिन, डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा। ये जो सरल आवर्त गति है एक निश्चित समयांतराल पर वापस अपनी विरामावस्था पर आना, तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि यदि कोई पिंड सरल आवर्त गति कर रहा है तो एक दोलन में वो कितनी बार अपनी विरामावस्था में आएगा। यदि कोई पिंड सरल आवर्त गति कर रहा है तो एक दोलन में वो कितनी बार अपने प्रारंभिक अवस्था में अपनी विरामावस्था में आएगा, जल्दी बताइए। यदि कोई पिंड सरल आवर्त गति कर रहा है तो अपनी प्रारंभिक अवस्था में एक दोलन में वो कितनी बार आएगा? प्रदीप कुमार यादव जी, विपिन, जल्दी बताइए।
यदि कोई पिंड या लोलक सरल आवर्त गति कर रहा है तो एक दोलन में वो अपनी प्रारंभिक अवस्था पर कितनी बार होगा? देखिए इसका प्रदीप कुमार यादव जी का आंसर आया है दो बार। जी नहीं, आंसर गलत है। विपिन, सूरज, रितेश सिंह सभी दो बार लिख रहे हैं। देखिए होता क्या है, समझते नहीं हैं आप लोग। ये है इसकी विरामावस्था, इसकी रेस्ट की अवस्था। धर्मेंद्र यादव जी ने भी दो बार लिखा है। हम अगर इसका ग्राफ बनाएं तो जब ये लोलक अपनी प्रारंभिक अवस्था पर था तब ये यहाँ पर था। जब हमने इसको धक्का देकर के इधर पहुँचाया तो ये इसकी पॉजिटिव स्टेट में मैक्सिमम डिस्टेंस थी, यहाँ पर यहाँ पर पहुँच गया। अब यहाँ से फिर वो वापस अपनी विरामावस्था में आया यहाँ पर। अब फिर अपनी विरामावस्था से नेगेटिव डायरेक्शन में उतनी ही दूर पर गया यहाँ पर। अब फिर यहाँ से वापस अपनी विरामावस्था पर आया यहाँ पर। तो देखिए इसे एक दोलन कहा जाता है। एक दोलन में वो अपनी प्रारंभिक अवस्था में कितनी बार था? एक, दो और तीन। तो एक लोलक में, एक दोलन में कोई भी लोलक अपनी प्रारंभिक अवस्था पर तीन बार रहता है। इसे सरल आवर्त गति का ग्राफ कहा जाता है। सरल आवर्त गति का फॉर्मूला होता है दोलन काल बराबर two pi under root L upon G. ये सरल आवर्त गति का दोलन काल है। इसमें ये जो टी है ये है दोलन काल। हाँ प्रदीप कुमार जी अब आपने सही कहा तीन, विपिन अब आपने भी सही कहा तीन। दोलन काल बराबर टू पाई अंडर रूट लंबाई बटे गुरुत्वीय त्वरण। तो दोलन काल किसी भी सरल आवर्त गति में दोलन काल हमेशा लोलक की लंबाई के समानुपाती होता है और गुरुत्वीय त्वरण के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो अगर हम आपसे क्वेश्चन पूछें कि किसी लोलक का दोलन काल यदि पृथ्वी पर आ, दस है तो अंतरिक्ष में जाने पर उसका दोलन काल कम होगा या बढ़ जाएगा, बताइए। देखिए यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण के व्युत्क्रमानुपाती है। व्युत्क्रमानुपाती होने का अर्थ है कि जैसे पृथ्वी पर आप हैं तो पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण है नौ पॉइंट आठ मीटर पर सेकंड। जब आप ऊपर जाओगे तो गुरुत्वीय त्वरण कम हो जाएगा, गुरुत्वीय त्वरण कम हो जाएगा तो दोलन काल बढ़ जाएगा क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती है। ऐसे ही अगर किसी लोलक की लंबाई दुगनी कर दी जाए तो उसके दोलन काल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बताइए, कम हो जाएगा कि बढ़ जाएगा? दुगनी कर दी जाए तो लंबाई के समानुपाती है दोलन काल, तो उसकी उसका दोलन काल भी बढ़ जाएगा, दुगना हो जाएगा। तो इस तरीके से ये सरल आवर्त गति से संबंधित क्वेश्चंस होते हैं। जितने भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जितने भी संगीत के इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे सितार है, गिटार है, वीणा है, इन सब में जब हम तारों को छेड़ते हैं तो ये तार सरल आवर्त गति करते हुए अलग अलग ध्वनियाँ उत्पन्न करते हैं। तो ये जो ध्वनि उत्पन्न होती है, ये ध्वनियाँ वायु में कणों के अनुनाद के कारण उत्पन्न होती है। ये जो अनुनाद है इसे रेजिस्टेंस कहा जाता है। अनुनाद जब उत्पन्न होता है तो तार के घूमने की, तार के दोलन करने की गति और वायु के कणों की गति समान हो जाती है, मैच कर जाती है, और यही मैचिंग कहलाती है अनुनाद, रेजोनेंस। एक सौ बीस जवानों की बटालियन को कभी भी पुल पर कदम ताल करते हुए, परेड करते हुए, मार्च पास्ट करते हुए नहीं गुजारा जाता। उसका कारण ये है कि जब एक सौ बीस जवानों की बटालियन कदम ताल करते हुए, लेफ्ट राइट करते हुए पुल से गुजरेगी तो पुल के कणों की गति यदि ध्वनि के कणों की गति के समानुपाती हो गई, मैच कर गई, तो अनुनाद उत्पन्न होगा और अनुनाद से पुल टूटने का खतरा होता है। इस वजह से पुल ना टूटे, एक एक करते हुए पुल से बटालियन के जवानों को गुजारा जाता है। जब भी कोई एरोप्लेन वायु में उड़ता है, बहुत तेज़ी से जेट प्लेन उड़ता है, तो जितने भी ऊंची ऊंची इमारतें होती हैं उनमें लगे हुए कांच टूट जाते हैं। उसका क्या कारण होता है? उसका कारण ये होता है कि जब जेट प्लेन तेज़ी से उड़ता है तो उड़ने के कारण जो ध्वनि उत्पन्न होती है उस ध्वनि के कणों की गति वायु के कणों की गति के बराबर हो जाती है, तो अनुनाद उत्पन्न हो जाता है और अनुनाद उत्पन्न होने पर ये ईडी तरंगें उत्पन्न होती हैं। ईडी तरंगों के कारण ये इमारतों के कांच टूट जाते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने चर्चा की मैकेनिक्स के बारे में, यांत्रिकी के बारे में। यांत्रिकी में हम लोगों ने मापन तथा गतियों के बारे में चर्चा की। अब अगले सेगमेंट में हम लोग इसके आगे चर्चा करेंगे। आज इतना ही रखते हैं। धन्यवाद। Thank you.